हेलो गाइस, तो आज के वीडियो में हम करेंगे जेबी गुप्ता का सॉल्यूशन। ठीक है, हम करेंगे SWITCHGEAR and PROTECTION के क्वेश्चन नंबर 91 से लेके 160 तक। तो देखो आज जो क्वेश्चंस होंगे वो आपके फ्यूज़ और सर्किट ब्रेकर से रिलेटेड है। तो इससे पहले देखो वीडियो चालू करने से पहले आप डिस्क्रिप्शन में जाके एक मैंने पीडीएफ प्रोवाइड किया फ्यूज़ पर, वो आप देख लेना। ठीक है, एक बार सिंपल रीड आउट कर दो, फिर आप लेक्चर देख लेना, तो आपको थोड़ा सही से समझ में आएगा। ठीक है, बाकी उस पीडीएफ में जो चीज़ मैंने नहीं लिखी वो मैं आपको लेक्चर में लिखवा दूंगा। क्लियर है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो फर्स्ट क्वेश्चन है, fuses have got advantage of. ठीक है, यानी फ्यूज़ के क्या एडवांटेज है ये पूछा है। तो देखो पहला तो फ्यूज़ आपका करता क्या है, आपका जो भी इक्विपमेंट है उस इक्विपमेंट को प्रोस्पेक्टिव करंट से बचाता है। ठीक है, तो ये वर्ड इंपॉर्टेंट है कि प्रोस्पेक्टिव करंट। ठीक है, एग्जाम में आपको पूछा जाता है तो आपको पता रहना चाहिए। देन आता है आपका फ्यूज़ मटेरियल, बिकॉज फ्यूज़ में एक फ्यूज़ एलिमेंट यूज़ करते हैं, यानी एक वायर यूज़ करते हैं ना जो मेल्ट होता है, तो वो वायर किसका बना होता है, तो मटेरियल होता है। ठीक है, तो मटेरियल आपके ये ये होते हैं, देखो platinum, gold, silver, copper, aluminium, tin और लेड। अब देखो इसमें कॉस्ट होती है, तो कॉस्ट तो आप देख ही सकते हो, ये आपकी इंक्रीजिंग कॉस्ट हो जाएगी। ठीक है, यानी लेड सबसे सस्ता, प्लेटिनम सबसे महंगा। क्लियर है? अब देखो इसमें फ्यूज़ में देखो रेटिंग के हिसाब से डिवाइड करके, जैसे देखो अगर टेन एम्पियर से कम अगर आपका यूज़ करना है, ठीक है, टेन एम्पियर से कम के लिए यूज़ करना है तो, तो आप सिंपल लेड या फिर टिन को यूज़ कर सकते हो। ठीक है, बट अगर आपको टेन एम्पियर से ज़्यादा रेटिंग के लिए फ्यूज़ को यूज़ करना है तब आप यूज़ करते हो कॉपर मटेरियल को। ये चीज़ क्लियर है आपकी, तो ये भी आपको पता रहना चाहिए। अब देखो मेन क्वेश्चन पूछा जाता है फ्यूज़ से उसके मेल्टिंग पॉइंट और रजिस्टिविटी से रिलेटेड। ठीक है, बहुत जगह आपको आंसर क्या मिलेगा, low melting point high resistivity, और कुछ जगह मिलेगा low melting point low resistivity. तो ये चीज़ डिपेंड करती है आप कौन सा मटेरियल यूज़ करते हो। ठीक है, मटेरियल कौन सा यूज़ कर रहे हो उस पर ये चीज़ डिपेंड करेगी। कैसे देखो, अगर आप कॉपर का मटेरियल यूज़ करते हो तो लो मेल्टिंग पॉइंट होगा, ठीक है, बट उसकी रजिस्टिविटी भी तो लो होगी, कॉपर की रजिस्टिविटी कम होती है ना, तो कॉपर यूज़ करते हो तो आपका आंसर बन जाएगा low melting point and low resistivity. But आप अगर टिन और लेड को यूज़ करते हो तो आपका आंसर हो जाएगा लो मेल्टिंग पॉइंट और हाई रजिस्टिविटी। ठीक है, तो ये आपका मटेरियल पे डिपेंड करेगा कि रजिस्टिविटी हाई होगी या लो होगी। क्लियर है चीज़? एंड जो आपका फ्यूज़ होता है, फ्यूज़ के पास देखो फ्यूज़ के इनवर्स टाइम करंट कैरेक्टरिस्टिक होती है। इसका मतलब क्या होता है देखो समझाता हूँ। देखो ये आपका मान लो करंट है, ठीक है, और ये आपका है टाइम। इनवर्स बोलने का मतलब वो तो समझ ही गए होंगे कि इनवर्स बोलने का मतलब क्या होता है। ठीक है, ये आपका कुछ इनवर्स होगा। अब इसमें देखो मतलब क्या समझा रहा हूँ मैं, देखो यहाँ पे जैसे ये पॉइंट है, ठीक है, ये पॉइंट ले लो, इस पॉइंट पे देखो आपका फॉल्ट करंट बहुत हाई है, ठीक है, ये आपका फॉल्ट करंट होगा। ठीक है, अगर फॉल्ट होगा तो कुछ करंट फ्लो होगा ना फ्यूज़ के थ्रू, तो ये आपका फॉल्ट करंट है। अब इस पॉइंट पे आप टाइम देखो, ठीक है, इस पॉइंट पे जो आपका टाइम है, देखो टाइम क्या है, अब यहाँ पे देख सकते हो फॉल्ट करंट कितना ज़्यादा है बट टाइम बहुत छोटा है, ठीक है, बहुत कम टाइम है। तो इसका मतलब हुआ कि जितना ज़्यादा हाई वैल्यू होगी फॉल्ट करंट की उतना जल्दी आपका फ्यूज़ का वायर मेल्ट हो जाएगा और अपने इक्विपमेंट को प्रोटेक्ट कर देगा। तो इसके लिए हम बोलते हैं कि फ्यूज़ के पास इन्वर्स टाइम करंट कैरेक्टरिस्टिक होती है फ्यूज़ की, ठीक है। तो देखो फ्यूज़ सबसे सस्ता होता है, ठीक है, बिकॉज देखो आपने रिवायरेबल फ्यूज़ देखे होंगे जिसमें सिर्फ अगर फ्यूज़ का वायर मेल्ट भी हो जाता है तो दूसरा वायर उसमें लपेट के वापस लगवा देते हैं यू का यू फ्यूज़, ठीक है। तो सस्ता होता है, इन्वर्स टाइम करंट होती है, नो मेंटेनेंस होता है, करंट लिमिटिंग इफेक्ट होता है, ठीक है। फिर क्या हो जाएगा simple all of the above. The primary function of a fuse is to, ठीक है, तो क्या प्राइमरी फंक्शन क्या रहता है, simple prevent excessive current from flow through the circuit, यानी D option correct answer. The material used in liquid fuse is, ठीक है, तो लिक्विड फ्यूज में हम यूज करते हैं कार्बन टेट्राक्लोराइड, कार्बन टेट्राक्लोराइड, यानी सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। कार्बन टेट्राक्लोराइड को लिखते हैं हम देखो सी सी एल फोर, ठीक है, ये एक आपका कलरलेस लिक्विड होता है एंड इसको इसलिए यूज़ करते हैं बिकॉज बेसिकली देखो सी सी एल फोर का आप है ना आग बुझाने के लिए भी यूज़ करते हो, ठीक है, फायर एक्सटिंग्विश के लिए भी यूज़ करते हो। तो फ्यूज़ में देखो अगर ज़्यादा करंट फ्लो होगा फ्यूज़ वायर के थ्रू तो वायर मेल्ट होगा, तो वहाँ पे आपकी क्या है आर्क बनने के चांसेस है, यानी चिंगारी बेसिकली वहाँ पे लग सकती है ना, ठीक है। तो उसमें सिंपल सी सी एल फोर की प्रॉपर्टी होती है कि ये आर्क को एक्सटिंग्विश कर सकता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। In comparison to rewirable fuse H R C fuse have the advantage of, ठीक है, तो एच आर सी की फुल फॉर्म क्या रहती है, हाई रप्चरिंग कैपेसिटी। तो एच आर सी फ्यूज़ में क्या रहता है कि सपोज कोई फॉल्ट हो गया, ठीक है, तो कोई फॉल्ट करंट फ्लो होगा, तो जो फॉल्ट करंट फ्लो हो रहा है ना, यानी एकदम हाई करंट फ्लो हो रहा है, तो वो ऐसा नहीं है एच आर सी फ्यूज़ कि जैसे ही फॉल्ट करंट फ्लो होना स्टार्ट हुआ आपका एच आर सी फ्यूज़ का जो वायर है वो मेल्ट हो जाएगा, ठीक है। कुछ सर्टेन टाइम तक वो वायर मेल्ट नहीं होता, ठीक है, थोड़े टाइम तक उस करंट को वो हैंडल कर सकता है। अगर उस पर्टिकुलर टाइम में आपने अगर फॉल्ट को हटा दिया तब तो ठीक है, अगर फॉल्ट को नहीं हटाया उतने देर में तो आपका एच आर सी फ्यूज़ का वायर जो है फ्यूज़ वायर वो मेल्ट हो जाता है, ठीक है। यानी कुछ सर्टेन टाइम तक आपका एच आर सी फ्यूज़ एक तरह से बोल सकते हो सिर्फ करंट को कैरी करता है। और एच आर सी फ्यूज़ में भी आपके इन्वर्स टाइम करंट कैरेक्टरिस्टिक होती है, ठीक है, जो लास्ट लेक्चर लास्ट क्वेश्चन में मैंने आपको समझाई, यानी कि अगर करंट बहुत ज़्यादा है, ठीक है, या आपका करंट बहुत ज़्यादा है, इस टाइम आपका टाइम बहुत कम है, ठीक है, इस टाइम आपका टाइम बहुत कम है, इसका मतलब हुआ कि जितना ज़्यादा करंट होगा उतना जल्दी ये वायर को रप्चर कर देगा, यानी मेल्ट कर देगा। तो इस वजह से हम क्या बोलते हैं कि जो एच आर सी फ्यूज है इसमें हाई रप्चरिंग कैपेसिटी होती है, ठीक है, तो ये यही से आती है। अब देखो एच आर सी फ्यूज आपका हाई स्पीड होता है, ठीक है, बहुत फास्ट काम करता है, हाई रप्चरिंग कैपेसिटी होती है इसकी, ठीक है, नो एजिंग इफेक्ट, यानी ऐसा नहीं है कि समय के साथ ये ख़राब हो जाता हो, ठीक है, अपना सही वर्किंग करता है एकदम, इससे एजिंग इफेक्ट कुछ नहीं होता। जैसे हमारा क्या, जैसे हम ओल्ड होते जाते हैं तो वैसे वैसे हमारे काम करने की क्षमता कम हो जाती है, ठीक है, बट ऐसा एच आर सी फ्यूज़ में कोई एजिंग इफेक्ट नहीं रहता। सिंपल क्या हो जाएगा, all of the above. In H R C fuses the time between cut off and final current zero is called, ठीक है। तो ऐसा थोड़ी है कि देखो जैसे करंट फ्लो हो गया आपका वायर मेल्ट तो होता है नहीं, ठीक है, यानी फॉल्ट करंट फ्लो हो गया तो आपका वायर एकदम से मेल्ट नहीं होता, ठीक है, मेल्ट होगा, ठीक है, करंट फिर धीरे धीरे जीरो तक पहुंचेगा, तो सिंपल उस टाइम को हम बोलते हैं आर्किंग टाइम, ठीक है, आर्किंग टाइम, यानी कि बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। बाकी एच आर सी फ्यूज की वर्किंग के लिए, ठीक है, वो मैं सिंपल पीडीएफ में आपको समझा चुका हूँ, वो आप एक बार रीड आउट कर लेना। If a combination of H R C fuse and a circuit breaker is employed, the circuit breaker operate for. देखो मैंने क्या बताया, H R C fuse heavy short circuit current को या फिर हैवी फॉल्ट करंट को हैंडल कर सकता है, ठीक है। और दिक्कत ये है कि एच आर सी फ्यूज आप सिर्फ एक बार ही यूज़ कर सकते हो, ठीक है, एक बार वो उसका वायर मेल्ट हो गया तो आपको फिर को नया खरीद के लेके आना पड़ेगा, ठीक है। तो एक तरह से एच आर सी फ्यूज आपको एक्सपेंसिव पड़ता है, बट देखो सर्किट ब्रेकर को आप अपने अकॉर्डिंग हैंडल कर सकते हो, यानी आप चाहो तो उसको लो वोल्टेज के लिए भी काम करवा सकते हो, हाई वोल्टेज के लिए भी काम करवा सकते हो, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है ना सर्किट ब्रेकर में। बट एच आर सी fuse एक बार मेल्ट हो गया तो फिर आपको नया खरीद के लेके आना पड़ेगा। तो इसलिए हम क्या करते हैं कि सर्किट ब्रेकर को तो लो ओवरलोड करंट के लिए प्रोटेक्ट करवाते हैं, ठीक है, यानी जितने भी लो ओवरलोड करंट होंगे उनके लिए तो आपका सर्किट ब्रेकर काम करेगा, ठीक है। बाकी अगर हाई हो गया, ठीक है, हाई ओवरलोड करंट, तो उसके लिए हम H R C fuse use करेंगे। क्लियर चीज़? तो बी ऑप्शन आपका correct answer. The least expensive protection for over current in low voltage system is, ठीक है, तो लीस्ट एक्सपेंसिव आपका रिवायरेबल फ्यूज। और सर्किट ब्रेकर नॉर्मली ऑपरेट, ऑब्वियस सी बात है जब भी फॉल्ट होगा तभी तो सर्किट ब्रेकर काम करेगा, वरना काम क्यों करेगा, ठीक है। सिंपल क्या हो जाएगा, circuit breaker normally operate whenever fault occur in the line, ठीक है, फॉल्ट होगा तभी तो काम करेगा, ये option correct answer. When a fault occur in high voltage transmission line first the, तो देखो आपने देखा होगा सर्किट ब्रेकर अकेला कभी काम नहीं करता, ठीक है, बेसिकली एक रिले होती है, या आपकी कोई रिले होती है, ये रिले बेसिकली सिग्नल भेजती है सर्किट ब्रेकर को, ठीक है, सर्किट ब्रेकर को सिग्नल भेजेगी ये, और रिले आपकी क्या करेगी, सिंपल सेंस करती है, यानी जो भी आपका करंट वगैरह है, ठीक है, करंट कितना हुआ है, वोल्टेज कितना हो गया, इन सब चीज़ों को ये सेंस करेगी, फिर ये चेक करेगी कि क्या है, इतना ज़्यादा हो गया वगैरह, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग ये सिग्नल भेजेगी कि सर्किट ब्रेकर को ट्रिप होना है या फिर नहीं होना, ठीक है। तो सिंपल पहले आपकी रिले ऑपरेट होती है, फिर आपका सर्किट ब्रेकर ऑपरेट होता है, ठीक है। तो relay operate then the circuit breaker, यानी बी ऑप्शन आपका correct answer. The initiation of electric arc at the instant of contact separation is caused by, तो देखो सिंपल दो चीज़ बता रहा हूँ, सिर्फ उसको याद रखो, ठीक है, पूरा इतना डिटेल में आपको समझने की जरूरत नहीं है। जो इनिशिएशन होता है यानी आर्क का जो बनना चालू होता है, ठीक है, आर्क बनना चालू होता है, वो आपका होता है फील्ड इमिशन की वजह से, ठीक है, और आर्क जो मेंटेन रहता है वो आपका रहता है थर्मियोनिक इमिशन की वजह से। क्लियर चीज़? तो इनिशिएट का पूछा है तो सिंपल आपका आंसर हो जाएगा field emission of the electron, यानी बी ऑप्शन आपका correct answer. Arcing voltage will be least in case of, ठीक है, आर्किंग वोल्टेज सबसे कम किसमें होगा, जिसकी कंडक्टिविटी सबसे ज़्यादा होगी, तो सिल्वर की कंडक्टिविटी आपकी सबसे ज़्यादा होती है, उसमें आर्किंग वोल्टेज सबसे कम होगा, यानी सी ऑप्शन आपका correct answer. The heat produce at the contact point owing to the flow of electric current is least affected by, तो देखो ये आपका एक कॉन्टैक्ट हो गया, ठीक है, ये आपका दूसरा कॉन्टैक्ट हो गया, क्लियर है। अब देखो जब इनको सेपरेट करते हो तो बीच में क्या बनता है, आर्क बनता है। ये आपका कोई आर्क है, ठीक है, और ये आपके क्या सर्किट ब्रेकर के कॉन्टैक्ट्स है, ठीक है, ये आपके कॉन्टैक्ट है। अब देखो जो हीट बोला है इसने, ठीक है, हीट के बारे में पूछा है, तो सिंपल आपने जूल्स लॉ पढ़ा होगा, ठीक है, क्या कहता है, heat is proportional to I square R T, ठीक है, आई स्क्वायर आर टी, ये तो रहता है। तो आपकी हीट देखो करंट पे डिपेंड करेगी, ऑब्वियस बात है, ठीक है, मैग्नीट्यूड ऑफ करंट से, रेजिस्टेंस पे डिपेंड करेगी, रेजिस्टेंस भी कौन सा, आपके ये कॉन्टैक्ट जो है इन कॉन्टैक्ट के रेजिस्टेंस पे डिपेंड करेगी, ठीक है। और कितने टाइम तक आप करंट ये फ्लो हो रहा है, ये आर्क बेसिकली आर्क करंट कितने टाइम तक है उस पर भी डिपेंड करेगी, ठीक है। तो देखो कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस पे डिपेंड करती है, मैग्नीट्यूड पे डिपेंड करती है, duration of flow of current पे डिपेंड करती है। तो सबसे कम किस पे डिपेंड करेगी, temperature of the surrounding medium, ये जो यानी कि जो आर्क बना है, ठीक है, इसके आसपास आपका मीडियम क्या है, ठीक है, इसके टेम्परेचर पे, इस मीडियम के टेम्परेचर पे सबसे कम डिपेंड करेगी। तो ये ऑप्शन आपका correct answer. Which of the following should have low value for the contact and their material, ठीक है, किन चीज़ की वैल्यू इसमें से कम होनी चाहिए। तो देखो low value for the contact and their material, ठीक है, तो कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस सबसे कम होना चाहिए, कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस कम होना चाहिए, यानी बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर, ठीक है, बिकॉज कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस कम होगा तो आपकी हीट कम प्रोड्यूस होगी। फिर in circuit breaker contact wipe is necessary, basically ये बोल क्या रहा है, देखो आपके जो सर्किट ब्रेकर है, ठीक है, सर्किट ब्रेकर में दो आपके कॉन्टैक्ट होंगे, ठीक है, ये आपके दो कॉन्टैक्ट होंगे। तो देखो समय के साथ क्या हो रहता है, ठीक है, टाइम के साथ यहाँ पे यहाँ पे बेसिकली बोल सकते हो या तो मॉइस्चर लग सकता है, ठीक है, यानी नमी बेसिकली पानी वगैरह कुछ, ठीक है, बारिश में वगैरह। तो देखो यहाँ पे क्या क्या लग सकता है इसके कॉन्टैक्ट पे, देखो मॉइस्चर हो सकता है, डर्ट हो सकता है यानी कचरा, ठीक है, एक्सेट्रा, ऐसे कुछ भी आपका इसके कॉन्टैक्ट पर लग सकता है, ठीक है। अगर ये अगर लगेगा तो इसकी वजह से क्या होता है, इसकी जो डायलैक्ट्रिक स्ट्रेंथ है वो आपकी कम हो जाती है, डायलैक्ट्रिक स्ट्रेंथ कम हो जाती है, ठीक है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे ये जो लगा हुआ है, ठीक है, सारा कचरा वगैरह मॉइस्चर वगैरह, इनको हम साफ कर देते हैं, यानी कॉन्टैक्ट्स को वाइप कर देते हैं, ठीक है, साफ कर देते हैं, जिससे क्या होता है कि आपकी डायलैक्ट्रिक स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, ठीक है। तो किस लिए करते हैं wipe, to increase the dielectric strength across the circuit breaker contact, यानी सी ऑप्शन आपका correct answer. Interrupting medium in a contactor में भी, ठीक है, तो देखो इंटरप्टिंग मीडियम आपका एयर भी हो सकता है, ठीक है, एस एफ सिक्स गैस भी हो सकती है, कंप्रेस एयर भी हो सकती है, ऑयल भी हो सकता है, ठीक है। बेसिकली इंटरप्शन के लिए जो यूज़ करते हैं, ठीक है, मीडियम डिफरेंट डिफरेंट जैसे सर्किट ब्रेकर में वगैरह यूज़ करते हैं, उसी की बात हो रही है। तो क्या हो जाएगा simple, any of this. तो fluid use in circuit breaker should be off, ठीक है। तो जो सर्किट ब्रेकर में जो आप फ्लूइड यूज करते हो, फ्लूइड मतलब क्या होगा, ऑब्वियस बात है ये ऑयल वाले की बात कर रहा होगा, ठीक है, बिकॉज ऑयल सर्किट ब्रेकर में ही तो हम फ्लूइड यूज करते हैं।
तो देखो उसकी डायलैक्ट्रिक स्ट्रेंथ अच्छी होनी चाहिए और थर्मल स्टेबिलिटी होनी चाहिए। बिकॉज देखो आपका आर्क जैसे ही बनता है, ठीक है, तो आर्क के बनने की वजह से वहाँ पे एक तो टेम्परेचर बढ़ जाता है, ठीक है, यानी बेसिकली हीट बढ़ जाती है, और आयनाइजेशन होता है तो आयनाइज आयनाइज पार्टिकल जो होते हैं वो भी बहुत सारे हो जाते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो हमें ऐसा मीडियम चाहिए जो उस हीट को कम कर पाए और वो जो आयनाइज पार्टिकल है उनको भी रिमूव कर सके, ठीक है। बिकॉज उस हीट की वजह से आपका जब देखो आर्क करंट जीरो होता है तब भी आपका आर्क रीस्ट्राइक हो जाता है, बिकॉज उस हीट की वजह से। वो हीट हमें नहीं चाहिए, वो टेम्परेचर ज़्यादा हुआ है वो हमें नहीं चाहिए, इसलिए हम कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस को भी कम रखते हैं जिससे आपकी हीट क्या हो कम से कम हो, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आया भी था, मैंने उसमें बताया था। तो देखो हम क्या चाहते हैं कि आपका जो फ्लूइड है, ठीक है, जो मीडियम है, उसकी डायलैक्ट्रिक स्ट्रेंथ अच्छी हो, थर्मल स्टेबिलिटी हो, नॉन इन्फ्लेमेबिलिटी हो और आर्क एक्सटिंग्विशिंग एबिलिटी हो, यानी आर्क को एक्सटिंग्विश करने की उसमें एबिलिटी होनी चाहिए मीडियम में, ठीक है। तो सिंपल क्या हो जाएगा, all of the above. Sparking between contact can be reduced by inserting, ठीक है। तो स्पार्किंग कैसे रिड्यूस कर सकते हैं, सिंपली देखो ये आपका जनरेटर हो गया, ठीक है। ट्रांसमिशन लाइन में आपका ऑब्वियस बात है इंडक्टेंस होगा, तो ये आपका इंडक्टेंस मान लेते हैं, और यहाँ पे आपने कहीं पे सर्किट ब्रेकर कनेक्ट कर रखा है, ठीक है। सर्किट ब्रेकर के कॉन्टैक्ट आपने सेपरेट कर दिए, ये आपका सर्किट ब्रेकर, ठीक है। अब बीच में क्या होगा, आर्क बनेगा। अभी इस आर्क का नेचर हम बताते हैं रेजिस्टेंस है, यानी रेजिस्टिव नेचर होता है, ऐसा बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हम क्या करें, अगर इसके अक्रॉस एक कैपेसिटर कनेक्ट कर दे, कैपेसिटर कनेक्ट कर दे, तो जो स्पार्किंग हो रही थी आपकी इस एनर्जी स्टोरिंग एलिमेंट की वजह से, जो एल है इसकी वजह से सारी आपकी स्पार्किंग वगैरह हो रही थी, ठीक है। बट सिंस हमने अभी कैपेसिटर कनेक्ट कर दिया तो अब क्या होगा, देखो जो इंडक्टर ने एनर्जी स्टोर की है, यानी मैग्नेटिक एनर्जी जो इंडक्टर ने स्टोर की है वो सारी आपकी इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी, यानी कि सिंपल इन दोनों के बीच में एनर्जी कन्वर्जन होगा, ठीक है। जो भी स्टोरिंग एनर्जी है इसने स्टोर की वो इसमें कन्वर्ट हो जाएगी और इसने स्टोर की वो इसमें कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। तो एक तरह से यहाँ पे क्या होगा, ऑसिलेशन होगा, ठीक है। तो यहाँ से इससे क्या होगा, आपकी स्पार्किंग जो होगी कॉन्टैक्ट्स में वो रिड्यूस हो जाती है। तो सिंपल क्या होगा, capacitor in parallel with the contact, यानी ये ऑप्शन आपका correct answer. For magnetic blow out of arc the magnetic field is produce at, ठीक है। तो सिंपल अगर आपका कोई कॉन्टैक्ट होते दो, ठीक है, ये आपका आर्क बनता है, तो जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो एग्जैक्टली इसके परपेंडिकुलर, ठीक है, इस आर्क के परपेंडिकुलर होती है, क्लियर है। तो क्या बोलेंगे, at right angle to the axis of arc, यानी बी ऑप्शन आपका correct answer. In a circuit breaker the contact space is ionise by, यानी देखो जैसे आपके सर्किट ब्रेकर है कॉन्टैक्ट को सेपरेट करते हो तो जो वो जगह है वहाँ पे, ठीक है, यानी आयनाइज किस वजह से होती है ये पूछिए। ऑलरेडी बता दिया कि जो आयनाइजेशन है एक तरह से ये इनिशिएशन का पूछ रहा है, आर्क इनिशिएट आपका फील्ड इमिशन की वजह से होता है, ठीक है। सिंपल क्या बोलेंगे, field emission from the contact surface, यानी ए ऑप्शन आपका correct answer. In a circuit breaker ionization is facilitated by, यानी आयनाइजेशन किस वजह से होता है ये पूछा है, ठीक है। देखो सर्किट ब्रेकर में आपके तो नॉर्मली जब कोई फॉल्ट नहीं होता तो दोनों कॉन्टैक्ट एकदम क्लोज होते हैं, कुछ ऐसे आपके कॉन्टैक्ट रहते हैं, ठीक है, दोनों। ये आपका है नो फॉल्ट, यानी दोनों कॉन्टैक्ट्स के बीच में कुछ भी गैप नहीं है, ठीक है, गैप क्या है, जीरो। अब जैसे ही आपका फॉल्ट होता है तब क्या होता है, इनमें गैप आता है, यानी कॉन्टैक्ट को सेपरेट कर दिया, फॉल्ट किया तो बीच में थोड़ा सा गैप जनरेट हो गया, ठीक है। ये बहुत कम होता है, एम एम में होता है, ठीक है, मिलीमीटर में होता है। तो देखो इस केस में ये डी बहुत स्मॉल है, ठीक है, ऑलरेडी मैं बता रहा हूँ मिलीमीटर में होता है तो बहुत स्मॉल होता है, ये वेरी स्मॉल होता है, ठीक है, स्मॉल होता है। देखो जो आपकी डायलैक्ट्रिक स्ट्रेंथ होती है ये आपकी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है डिस्टेंस से, ठीक है, फॉर्मूला आपने पढ़ रखा होगा। तो देखो डी आपका बहुत ज़्यादा कम होता है तो उस हिसाब की यहाँ पे इस पर्टिकुलर स्पेस पे, ठीक है, यहाँ पे आपकी डायलैक्ट्रिक स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, डायलैक्ट्रिक स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा हो जाती है, यानी बोल सकते हो कि आपकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड की जो स्ट्रेंथ है वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। तो सिंपल देखो पहला तो यही है इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। अब देखो इस ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ की वजह से क्या होता है, यहाँ पे जो आपके पार्टिकल्स है, जैसे देखो आपकी इलेक्ट्रॉन्स होंगे यहाँ पे, न्यूट्रल एटम होगा, ठीक है, तो जैसे वो क्या होंगे, एसेलरेट हो जाएंगे इतनी ज़्यादा स्पीड की वजह से, ठीक है, इतनी ज़्यादा फील्ड स्ट्रेंथ की वजह से बहुत फास्ट वो एसेलरेट होंगे, ठीक है। तो कोई इलेक्ट्रॉन है वो बहुत फास्ट आपका एसेलरेट होगा, तो बहुत फास्ट अगर एसेलरेट होगा तो कोई ना कोई तो यहाँ पे पॉजिटिव एटम भी होगा उस स्पेस में, ठीक है, छोटी सी जगह है, यहाँ पे आपका पॉजिटिव एटम भी होगा कोई ना कोई, ठीक है। तो पॉजिटिव एटम क्या करेगा, फिर इलेक्ट्रॉन्स रिलीज करेगा, ठीक है। तो अगेन ये इलेक्ट्रॉन किसी पॉजिटिव एटम से टकराएगा ऐसे, ठीक है, अगेन फिर क्या होगा, कोई इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा, ठीक है, जरूरी नहीं एक इलेक्ट्रॉन रिलीज करे, एक से ज़्यादा भी कर सकता है, ठीक है। तो बेसिकली क्या हुआ, देखो बहुत ज़्यादा फील्ड स्ट्रेंथ थी, उस वजह से ये इलेक्ट्रॉन बहुत फास्ट आपका एसेलरेट किया और इस पॉजिटिव एटम से बॉम्बार्ड हो गया, ठीक है। इस पॉजिटिव एटम ने फिर एक और इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, फिर अगेन ये प्रोसेस कंटिन्यूसली चलता गया, यानी ये प्रोसेस एक तरह से क्यूमुलेटिव प्रोसेस है, यानी ये प्रोसेस क्या होगा, चलता जाएगा। तो ये जो आपका, ठीक है, इलेक्ट्रॉन है, पहले टकराया, फिर दूसरा बना, अगेन ये टकराया, तो ये जो डिस्टेंस है, ठीक है, यहाँ पे आया, फिर यहाँ पे आया, ठीक है, ये पूरी जो मीन लेंथ होगी, ठीक है, अगर ये मीन लेंथ बहुत ज़्यादा हुई, बहुत ज़्यादा होगी, इसका मतलब है कि बहुत सारे एटम से टकराएगा और बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस करेगा, यानी आपके जो आयनाइज पार्टिकल होंगे, ठीक है, वो बहुत सारे हो जाएंगे। तो ये भी बोल सकते हो कि increase of the mean free length, यानी अगर मीन फ्री लेंथ ज़्यादा होगी तो आपके पार्टिकल्स जो आयनाइज पार्टिकल होंगे वो भी बहुत सारे होंगे, यानी इस स्पेस में आपके पार्टिकल्स बहुत सारे होंगे। अब देखो इस स्पेस में आपके इलेक्ट्रॉन्स बहुत सारे आ गए, ठीक है। अब आपने इनको दूर तो कर दिया सर्किट ब्रेकर्स को, यानी दोनों कॉन्टैक्ट्स को दूर तो कर दिया, बीच में क्या है, सिंपल आपके जो इलेक्ट्रॉन अभी बहुत सारे ये बने जो, ठीक है, इस स्पेस में, और क्यों बने, बिकॉज बहुत ज़्यादा फील्ड स्ट्रेंथ थी। तो अब बीच में एयर है सिंपल, तो अब ये जो करंट है, ठीक है, ये करंट इस एयर में से फ्लो होगा ऐसे, ठीक है, तो इसको क्या बोलेंगे, आर्क, ठीक है, इसी को हम क्या बोलते हैं, आर्क, क्लियर है। और क्यों हुआ आर्क, बिकॉज ये आयनाइज पार्टिकल की वजह से, ये आपके आयनाइज पार्टिकल की वजह से हुआ है। अब जैसे, ठीक है, ये जो करंट है, ठीक है, ये जो आर्क करंट मैंने बनाया है, अब ये देखो ऑब्वियस बात अल्टरनेटिंग होगा, तो देखो इस पॉइंट पे क्या होगा, ये आर्क करंट जीरो होगा।
ठीक है, जीरो होगा आर्क करंट। बट देखो ये क्या हुआ, यहाँ पे इस आर्क की वजह से टेम्परेचर आपका बढ़ जाता है, टेम्परेचर आपका बढ़ जाता है, ठीक है। तो टेम्परेचर बढ़ेगा तो क्या होगा, देखो ये जो आपके पार्टिकल है ये और ज़्यादा एसेलरेट होंगे, यानी कि आर्क करंट तो जीरो हो गया, बट इस हीट की वजह से अगेन आपका जो आर्क है वो रीस्ट्राइक हो जाता है, ठीक है। यानी देखो आपने अगर बनाया भी हो तो आर्क ऐसे, जैसे ऐसे आपका ये रीस्ट्राइक करता है ना, ठीक है, तो आर्क आपका रीस्ट्राइक करता है, क्यों करता है, बिकॉज हीट की वजह से करता है, ठीक है जी। ये सिंपल देखो ये भी बोल सकते हो कि high temperature of the surrounding medium, यानी अगर मीडियम जो है यहाँ पे, ठीक है, उसका टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो सिंपल क्या होगा, आर्क अगेन रीस्ट्राइक करेगा, यानी और पार्टिकल आयनाइज्ड होंगे, ठीक है। बिकॉज अगर देखो हीट अगर ज़्यादा होगी तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ये और ज़्यादा एसेलरेट होंगे और फास्ट रेट से एसेलरेट होंगे और और, और टकराएंगे और आयनाइज पार्टिकल जनरेट करेंगे। जितने ज़्यादा आयनाइज पार्टिकल होंगे उतना ज़्यादा यहाँ पे आर्क का आर्क फॉर्मेशन होगा, ठीक है। तो सिंपल जो आयनाइजेशन है ना वो आपकी हाई फील्ड स्ट्रेंथ की वजह से भी होता है, हाई मीन लेंथ की वजह से भी होता है और हाई टेम्परेचर की वजह से भी होता है। तो सिंपल क्या बोलेंगे, all of the above. The stability of arc in vacuum depend upon, ठीक है। तो देखो वैक्यूम मतलब जहाँ पे कुछ भी एयर नहीं हो, ठीक है। तो ये आपके देखो वेपर प्रेशर पे तो ऑब्वियस बात है डिपेंड करती है, कॉन्टैक्ट मटेरियल पे भी डिपेंड करती है और सर्किट पैरामीटर पे भी डिपेंड करती है, ठीक है। तो आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। और मेन आपका देखो, ठीक है, इसकी जो भी प्रॉपर्टीज होती है वो मैं आपको लास्ट में लिखवा दूंगा। बाकी देखो एक मेन चीज़ है कि ये आपकी यूज होती है रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। वैक्यूम सर्किट ब्रेकर आप यूज़ करते हो रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए, ठीक है। The interrupting time of a circuit breaker is the period between the instant of, यानी देखो जो इंटरप्टिंग टाइम होता है सर्किट ब्रेकर का, ठीक है, यानी आर्क को इंटरप्ट करता है ना वो वाला बोल रहे हैं। तो ये कौन सा टाइम होता है, देखो पहले तो आपका energising of the trip circuit, ठीक है, यानी जो भी ट्रिप सर्किट है उसको एनर्जाइज करने में जो टाइम लगता है, plus the arc extinction on the opening operation, यानी फॉल्ट को रिमूव करने में जो टाइम लगता है, इन दोनों का एडिशन आपका टोटल क्या होता है, इंटरप्टिंग टाइम, ठीक है। तो बी ऑप्शन आपका correct answer. For high speed circuit breaker the total clearing time is around, ठीक है, तो टाइम हम देखो लेके चलते कि T less than five cycle, यानी फाइव साइकिल से पहले आपका फॉल्ट क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। यानी कि जैसे देखो आपका जो फॉल्ट करंट है, फॉल्ट करंट, तो फॉल्ट करंट के फाइव साइकिल कितने होंगे, देखो ये एक साइकिल, ये आपका दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा और ये पांचवा, ठीक है। तो यानी फॉल्ट करंट के पांच साइकिल से पहले आपका फॉल्ट क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। तो पांच साइकिल है, तो अगर यहाँ पे अगर आप निकालते भी हो, ठीक है, टाइम, तो भी आपका कोई जीरो पॉइंट जीरो टू निकलता है, ठीक है। तो सिंपल हम क्या बोलेंगे, वन टू साइकिल, ठीक है, यानी सी ऑप्शन करेक्ट आंसर, यानी एक से दो साइकिल में आपका फॉल्ट क्लियर हो जाना चाहिए।
The resistance of an electric arc can be increase by, ठीक है, तो देखो हम क्या करते हैं, जो इलेक्ट्रिक आर्क है ना उसका रेजिस्टेंस बढ़ाते हैं। क्यों बढ़ाते हैं? बिकॉज हम क्या चाहते हैं कि आर्क हमारा कम हो जाए, ठीक है। तो ये कैसे करते हैं? ये हम करते हैं splitting the arc. Different different आपने देखो मेथड पढ़े होंगे, lengthening the arc, arc splitting, ठीक है, फोर्स ब्लास्ट, ये सब तरीके होते हैं, क्लियर है। The arc voltage in a circuit breaker is, ठीक है, तो देखो जब सर्किट ब्रेकर है तो सर्किट ब्रेकर के जो दो कॉन्टैक्ट्स है इनको आप सेपरेट करते हो, कि आपने सेपरेट किया तो यहाँ पे बीच में आर्क फॉर्मेशन होता है, ठीक है। इस आर्क को हम बताते हैं एक रेजिस्टेंस के थ्रू, इसको रिप्रेजेंट करते हैं एक रेजिस्टेंस है। तो रेजिस्टेंस है तो रेजिस्टेंस में कोई भी फेज डिफरेंस नहीं होता। सिंस कोई फेज डिफरेंस नहीं होता तो सिंपल आर्क वोल्टेज और आर्क करंट सेम फेज में रहेंगे, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका correct answer. In a circuit breaker the active recovery voltage depend upon, देखो एक्टिव रिकवरी वोल्टेज क्या होता है, देखो एक बार समझा देता हूँ। देखो जैसे ये आपका फॉल्ट और मैं वोल्टेज का बना रहा हूँ, ठीक है, जैसे ये आपका टाइम और यहाँ पे देखो ये तो आपका हो गया वोल्टेज, ठीक है, जो आपके सिस्टम का जो वोल्टेज है वो हो गया, ठीक है। अब करंट है, जो फॉल्ट करंट होगा वो क्या होगा, लैगिंग नेचर का होगा, ऑब्वियस सी बात है, तो फॉल्ट करंट इससे लैग करेगा, ठीक है, इससे पीछे होगा तो ये मान लेते कहीं पे ऐसे आपका कुछ फॉल्ट करंट है, ठीक है इतना। तो ये तो आपका है वोल्टेज, ठीक है, और ये आपका है फॉल्ट करंट, क्लियर है इतना। अब यहाँ पे देखना, ठीक है, ध्यान से समझना इसको। देखो इस पॉइंट पे आपका फॉल्ट क्या है, फॉल्ट करंट बेसिकली क्या है, ज़ीरो। तो यहाँ पे हमें क्या करना चाहिए, इंटरप्शन, इंटरप्ट करना चाहिए, यानी इंटरप्शन करना चाहिए, ठीक है, आर्क को यहाँ पे हमें ख़त्म कर देना चाहिए। अब देखो बट क्या होता है यहाँ पे, देखो यहाँ पे आर्क को जैसे ख़त्म करते हो, लेकिन जो पार्टिकल्स है, ठीक है, आयनाइज पार्टिकल और हीट वो आपकी प्रेजेंट रहती है दोनों कॉन्टैक्ट के बीच में, तो उस वजह से क्या होता है, आपका जो ये करंट है, ठीक है, ये आपका आर्क बोल सकते हो, आर्क अगेन आपका ऐसे एकदम रिस्ट्राइक करने लग जाता है। ये आर्क देखो एकदम से बढ़ गया तो ये आपका रिस्ट्राइक किया, देन कुछ देर यहाँ पे ये ऑसिलेट करता है, ठीक है, कुछ देर ऑसिलेट करता है, देन ये वापस के ऊपर सुपर इम्पोज हो जाता है, यानी जो सप्लाई वोल्टेज है इसके साथ एक तरह से सुपर इम्पोज हो जाता है, ठीक है। ये जो पॉइंट है, ठीक है, ये वाला पॉइंट, ये आपका कहलाता है active recovery voltage, active recovery voltage. और ये जो पॉइंट है जहाँ पे रीस्ट्राइक हुआ इसको बोलते हैं रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज, और यहाँ पे जो है जहाँ पे ये सुपर इम्पोज हो गया इसको क्या बोलेंगे, सिंपल रिकवरी वोल्टेज, ठीक है। एक आपका है एक्टिव रिकवरी वोल्टेज और एक आपका रिकवरी वोल्टेज, एक आपका रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज। और ये आपका जो देखो रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज है, ठीक है, वी और कैपिटल आर जो लिखा है, इसको आजकल आपके जो अगर अगर आप खरीदने जाते हो सर्किट ब्रेकर, ठीक है, तो उसमें आपको मिलेगा ऐसे टी आर वी, यानी ट्रांजिएंट रिकवरी वोल्टेज, ठीक है। तो आपका कुछ नई बुक्स में आपको ट्रांजिएंट रिकवरी वोल्टेज लिखा हुआ आएगा, रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आपका जो एक्टिव रिकवरी वोल्टेज है यानी ये वाला, ठीक है। ये आपकी देखो सर्किट कंडीशन पे डिपेंड करता है, पावर फैक्टर पे डिपेंड करता है और आर्मेचर रिएक्शन पे डिपेंड करता है, यानी आपका ऑल ऑफ दिस आंसर होगा। और कैसे डिपेंड करता है, तो देखो सिंपल आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए, recovery active recovery voltage equals to K one K two K three V M sine phi. K one आपका होता है डीमैग्नेटाइजिंग फैक्टर, के टू आपका होता है फेज फैक्टर। बिकॉज देखो कोई भी सर्किट ब्रेकर डिजाइन करने से पहले आपको सिमेट्रिकल फॉल्ट की स्टडी करनी पड़ती है, बिकॉज सिमेट्रिकल फॉल्ट से आप शॉर्ट सर्किट एमवीए निकालते हो, शॉर्ट सर्किट करंट निकालते हो, और उन वैल्यू की बेसिस पे ही हम सर्किट ब्रेकर को डिजाइन करते हैं। तो हमें ये पता होना चाहिए कि सिमेट्रिकल फॉल्ट जो है वो ग्राउंडेड है या फिर नहीं है। तो के टू इसी चीज़ को बताता है, ठीक है। ग्राउंडेड होगा तो इसकी वैल्यू वन, अनग्राउंडेड होगा तो वन पॉइंट फाइव। तो एक तरह से ये के टू जो है आपका, ये के टू आपकी एक तरह से सर्किट की कंडीशन हो गई कि फॉल्ट कैसा है, ठीक है। तो सर्किट की कंडीशन पे डिपेंड करता है एक्टिव रिकवरी वोल्टेज, ठीक है। के थ्री आपका होता है कि आपको जो वैल्यू चाहिए, यानी रिकवरी वोल्टेज फेज में चाहिए या फिर लाइन में चाहिए, बिकॉज दो फेज के बीच की जो वैल्यू होती है उसको हम लाइन वैल्यू बोलते हैं, लाइन वोल्टेज, और फेज टू ग्राउंड होती है उसको हम बोलते हैं फेज वोल्टेज, ठीक है। तो फेज वोल्टेज चाहिए तो वन से मल्टीप्लाई, और अगर लाइन वोल्टेज चाहिए तो रूट थ्री से मल्टीप्लाई, और फाइव आपका यहाँ पे बताता है पावर फैक्टर एंगल। तो देखो पावर फैक्टर पे भी डिपेंड कर रहा है, सर्किट कंडीशन पे डिपेंड कर रहा है, और डीमैग्नेटाइजिंग फैक्टर यानी कि आर्मेचर रिएक्शन पे भी डिपेंड कर रहा है। अब देखो यहाँ पे अगर आपका रजिस्टिव लोड होता ही है, तो रजिस्टिव लोड होता अगर यहाँ पे, तो यहाँ पे देखो सिंपल फाइव आपका जीरो हो जाता, यानी कुछ भी फेज डिफरेंस नहीं होता। तो इस केस में आपका एक्टिव रिकवरी वोल्टेज क्या हो जाता है, सिंपल जीरो। अब देखो यहाँ पे ये आर्मेचर रिएक्शन का कैसा आ रहा है कॉन्सेप्ट, देखो जब आपका आपके लाइन में, ठीक है, सिस्टम में फॉल्ट होगा, तो फॉल्ट होगा तो करंट कौन सा फ्लो होगा, सिंपल बोल सकते हो शॉर्ट सर्किट करंट फ्लो होगा, ठीक है, शॉर्ट सर्किट करंट फ्लो। अब देखो ऑब्वियस सी बात है जनरेटर पूरा कनेक्टेड है उस लाइन में, तो जनरेटर की वाइंडिंग में भी आपका यही करंट फ्लो होगा, यानी short circuit current flow in generator winding. तो अगर जनरेटर की वाइंडिंग में फ्लो होगा, ठीक है, तो वहाँ पे क्या दिक्कत आएगी, simple since short circuit current बहुत लैगिंग नेचर का है, यानी फॉल्ट करंट लैगिंग नेचर का है, तो एक तरह से ये आपका लैगिंग है, ठीक है, लैगिंग नेचर। सिंस अगर लैगिंग नेचर का है तो यानी कि आपके अल्टरनेटर में क्या होगा, डीमैग्नेटाइजिंग इफेक्ट बढ़ जाएगा, और अगर डीमैग्नेटाइजिंग इफेक्ट बढ़ेगा तो सिंपल आपका जो ईएमएफ है वो कम इंड्यूस होगा, बिकॉज फ्लक्स कम हो चुका है तो ईएमएफ कम इंड्यूस होगा, और ईएमएफ कम इंड्यूस होगा तो आपका एक्टिव रिकवरी वोल्टेज कम हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए हम बोलते हैं कि आर्मेचर रिएक्शन में भी आपका सीधा इफेक्ट आता है एक्टिव रिकवरी वोल्टेज पर, ठीक है, बिकॉज डीमैग्नेटाइजिंग इफेक्ट एक आपके आर्मेचर रिएक्शन का तो पार्ट है। दो इफेक्ट होता है आर्मेचर रिएक्शन में, क्रॉस मैग्नेटाइजिंग और डीमैग्नेटाइजिंग, ठीक है। तो इन तीनों पैरामीटर पर ये डिपेंड करता है। In a circuit breaker the current that exist at the instant of contact separation is called the, यानी देखो स्टार्टिंग में दोनों सर्किट ब्रेकर के बेसिकली सर्किट ब्रेकर के कॉन्टैक्ट एक दूसरे से चिपके हुए होते हैं, ठीक है, एकदम क्लोज होते हैं। उनको आप अगर दूर लेके जा रहे हो, यानी उनको ब्रेक कर रहे हो, उनके कॉन्टैक्ट को ब्रेक कर रहे हो, तो सिंपल ब्रेकिंग करंट फ्लो होगा, ठीक है। ऐसे याद रखो, सिंपल कौन सा करंट होगा, ब्रेकिंग करंट। तो बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अब यहाँ पे देखो एक रिलेशन निकलता है सिंपल कि जो मेकिंग करंट होता है, making current is equals to two point five five multiply with breaking current. यहाँ पे देखो, यहाँ से आपको समझना है, देखो मेकिंग में देखो पहला वर्ड क्या है, एम। एम का मतलब क्या हुआ, मैक्सिमम। एम का मतलब हुआ मैक्सिमम। दूसरी टर्म में लिखो तो क्या होगा, पीक, यानी जो मेकिंग करंट होता है ये हमारा होता है पीक वैल्यू में, ठीक है, और जो ब्रेकिंग करंट होता है ये आपका होता है RMS value, RMS value, ठीक है, ये भी आपको पता रखना है। The rate of rise of restriking voltage यानी triple R V depend upon, किस पे डिपेंड करता है ये पूछा है, ठीक है। तो देखो इस क्वेश्चन में, ठीक है, तो फिलहाल देखो 118 से लेके अराउंड 125 तक जो क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखो ध्यान से समझना जो जो समझा रहा हूँ। आपका जो रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज होता है, ठीक है, इसका फॉर्मूला क्या होता है, देखो V R equals to V M bracket one minus cos omega N into T, ठीक है, ये आपका किसका फॉर्मूला है, रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज का, ठीक है। और एक चीज़ और याद रखिए कि अभी देखो अगर आप कोई सर्किट ब्रेकर खरीदने जाते हो, ठीक है, मार्केट में, सर्किट ब्रेकर की जो नेम प्लेट होगी उस पर आपको रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज लिखा हुआ नहीं मिलेगा, अभी अभी आपको मिलेगा टी आर वी यानी ट्रांजिएंट रिकवरी वोल्टेज, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए, बिकॉज आजकल क्वेश्चन में आपको मेंशन कर दिया कि ट्रांजिएंट रिकवरी वोल्टेज ये है, तो आपको समझ जाना चाहिए कि वो रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज की बात कर रहा है। अब यहाँ पे देखो जो रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज है, ठीक है, रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी जरा देख के बताइए। देखो मैक्सिमम वैल्यू इसकी हमें कब मिलेगी, जब ये कॉस की वैल्यू माइनस वन हो। देखो अगर ये माइनस वन होगी तो माइनस माइनस प्लस तो टू टाइम्स हो जाएगा। तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है कि रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज की मैक्सिमम वैल्यू होती है two times of V M, ठीक है। इस पे क्वेश्चंस भी आपको ऑलरेडी पूछे गए एग्जाम्स में, तो ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। तो देखो हमें ये मैक्सिमम वैल्यू कैसे मिली रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज की, हमने क्या किया, ये जो कॉस थीटा, थीटा यानी कि ओमेगा एन इंटू टी, इसकी वैल्यू मैंने क्या रखी पाई, बिकॉज मेरे को पता है कॉस पाई होता है माइनस वन, तो माइनस माइनस वो प्लस होकर टू बन गया, तो ये मैक्सिमम वैल्यू मिल गई, ठीक है। तो एक तरह से यहाँ पे बोल सकते हो, ठीक है, ये मेरे को मिली है, ये जो वैल्यू है ये मेरे को मिली जब मैंने ओमेगा एन इंटू टी, ठीक है, ये एंगल ही है, इसको वैल्यू कितनी रखी वन एट्टी डिग्री यानी कि पाई, ठीक है, यहाँ तक। तो यहाँ से अगर देखो मैं टाइम की वैल्यू निकालता हूँ, बिकॉज ये भी आपको क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो ये आपका आ गया पाई अपॉन ओमेगा एन, और यहाँ पे देखो जो ओमेगा एन है, ओमेगा एन, ठीक है, ये आपका होता है simple one upon root L C, one upon root L C, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखो। अब देखो यहाँ से अगर मेरे को फ्रीक्वेंसी निकालनी है तो एफ एन कितना निकलेगा, सिंपल ओमेगा होता है टू पाई एफ, ठीक है। तो सिंपल यहाँ पे टू पाई शिफ्ट कर देंगे नीचे, टू पाई आपका ये आ जाएगा two pi root L C. यानी देखो मैंने आपको वेवफॉर्म बनवाई थी ना, ठीक है, वेवफॉर्म मैंने कुछ ऐसी आपको बनवाई थी। देखो ये आपका था सिस्टम वोल्टेज, ठीक है, यानी ये आपका था फॉल्ट करंट।
ठीक है। देन यहाँ पे देखो, यहाँ पे सिंपल यहाँ से आपका रीस्ट्राइक हो रहा था, ठीक है, तो यहाँ पे ये रीस्ट्राइक हो रहा है, तो बेसिकली देखो यहाँ पे ये क्या हो रहा है, ऑसिलेशंस हो रहे हैं, ठीक है। तो इन ऑसिलेशन की जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी होगी ये आपको एग्जाम में पूछी जाती है, उसका फॉर्मूला क्या बना, simple one by pi one by two pi root L C, ठीक है। तो ये नेचुरल ऑसिलेशन का फॉर्मूला भी आपको पता होना चाहिए। अब देखो कुछ पहले देख लेते हैं, जैसे पहले हम समझते हैं शॉर्ट लाइन के लिए, यानी शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन के लिए। शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन में जो लेंथ होती है, ठीक है, लेंथ आप ऐसे लिखो स्मॉल एल, लेंथ ये आपकी होती है less than eighty kilometre, less than eighty kilometre, ठीक है। देखो लेंथ इतनी कम होती है तो सिंस देखो आपका इंडक्टेंस लेंथ पे डिपेंड करता है एंड आपका कैपेसिटेंस भी लेंथ पे डिपेंड करता है, यानी जितनी बड़ी लाइन होगी, जितनी लंबी लाइन होगी, उतना ज़्यादा इंडक्टेंस होगा, उतना ज़्यादा कैपेसिटेंस होगा। तो यहाँ से, ठीक है, इन दोनों से आपको देख के बता सकते हो कि लेंथ अगर कम है तो ये दोनों वैल्यू भी कम होगी, यानी इनका जो मल्टीप्लिकेशन होगा, यानी इंडक्टेंस इंटू कैपेसिटेंस, ये आपका क्या होगा, स्मॉल होगा, ठीक है, ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, कम वैल्यू होगी ये, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अगर मैं ओमेगा एन इंटू टी की वैल्यू अब लिखता हूँ, ओमेगा एन इंटू टी की वैल्यू, अब ये वैल्यू मेरे को क्या मिलेगी, ज़्यादा मिलेगी, बिकॉज यहाँ पे देखो रूट एल सी, यहाँ पे ये रूट एल सी है ना, तो एल सी की वैल्यू अगर कम है तो ऑब्वियस बात है ओमेगा एन ज़्यादा होगा, यानी ओमेगा एन डॉट टी मेरे को ज़्यादा मिलेगा यहाँ पे, ठीक है, इस केस में ये ज़्यादा मिलेगा। तो ओमेगा एन इंटू टी ज़्यादा, यानी कॉस में मेरे एंगल की ज़्यादा वैल्यू, ठीक है। तो कॉस में जब भी एंगल ज़्यादा होता है तो ये ओवरऑल वैल्यू क्या होती है, कम होती है, यानी कि कॉस आपका ओमेगा एन इंटू टी, ये वैल्यू मेरे को कम मिलेगी, ठीक है। तो कॉस में एंगल ज़्यादा होता है तो ओवरऑल कॉस की वैल्यू कम मिलती है। अब ये वैल्यू अगर कम है तो देखो नेगेटिव में वैल्यू कम है तो वी आर आपका ज़्यादा होगा, यानी कि शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन में आपका रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये आपको एग्जाम में पूछा जाता है, जो आपको पता रहना चाहिए, ठीक है। दूसरा देखो लॉन्ग लाइन के लिए, इसमें आपकी लेंथ रहती है ग्रेटर देन 200 किलोमीटर, ठीक है। तो इसमें ऑब्वियसली बात है आपका जो एल सी होगा, ठीक है, length into inductance into capacitance आपका ज़्यादा होगा। इस केस में आपका ओमेगा एन इंटू टी, ठीक है, बिकॉज यहाँ पे देखो एल सी की वैल्यू ज़्यादा, ये वैल्यू अगर ज़्यादा है तो हमें ओमेगा एन यहाँ पे कम मिलेगा, ठीक है, ओमेगा एन हमारा कम आएगा। तो ओमेगा एन कम यानी ये पूरा प्रोडक्ट कम, ये मल्टीप्लिकेशन कम, यानी बेसिकली एंगल की वैल्यू कम है, हमारे कॉस के एंगल की वैल्यू कम है, तो एंगल की वैल्यू कम यानी कॉस की वैल्यू ज़्यादा, तो ये वैल्यू अगर ज़्यादा तो हमें रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज कम मिलेगा, रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज कम मिलेगा, ठीक है। ये आपको पता रहना चाहिए कि शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन में रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज ज़्यादा मिलता है हमें और लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज कम मिलता है, यानी कि short line is more severe as compare to long line fault, ठीक है। सिंपल ये चीज़ें जो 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 मैंने बताई यहाँ तक आपको सारी याद होनी चाहिए, ठीक है। अब देखो एक और टर्म आपकी आती है, ठीक है, ट्रिपल आर वी, यानी Rate of rise of restriking voltage यानी ट्रिपल आर वी, ठीक है। ये आपका देखो सिंपल कुछ नहीं होता, जो भी रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज है उसका सिंपल डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन कर दो, ठीक है। सिंपल आपका देखो जो भी रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज इसका डिफरेंशिएशन कर देता हूँ मैं, तो देखो मेरे को क्या मिल जाएगा सिंपल, जो भी मेरा वी एम है, ठीक है, वी एम ब्रैकेट, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा सिंपल जीरो माइनस कॉस का सिंपल क्या हो जाता है माइनस के साइन, तो ये आपका प्लस का बन जाएगा, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा साइन ओमेगा एन टी, ठीक है। तो ये तो मैंने साइन का कर दिया, अब यहाँ पे इसका भी तो करना पड़ेगा, तो यहाँ पे ये आ जाएगा ओमेगा एन। तो यहाँ से मेरे को ट्रिपल आर वी का फॉर्मूला मिल गया, ये मेरे को मिल गया देखो वी एम, ठीक है, multiply with omega N, then आपका ये आ जाएगा sine omega N into T, ठीक है। ओमेगा एन की वैल्यू आपको लिखवा चुका हूँ मैं one by root L C, और इसकी यूनिट आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसकी यूनिट होती है kilo volt per micro second, ठीक है जी, ये यूनिट है इसकी, तो आपको याद होनी चाहिए। एंड आपको देखो अगर, ठीक है, दो फॉर्मूले और होते हैं इंपॉर्टेंट, अगर आपको मैं एवरेज ट्रिपल आर वी निकालने को बोलूँ, ठीक है, तो एवरेज ट्रिपल आर वी आपका होता है two V M upon pi root L C, root L C, ठीक है। ये आपका हो गया average triple R V. And आपका देखो एक और formula maximum triple R V, maximum, maximum तो यहाँ पे देख के बता सकते हो मैक्सिमम कब होगा, जब आपके साइन थीटा की वैल्यू क्या हो 90 डिग्री, साइन 91 होता है, तो यहाँ से वैल्यू मिल जाएगी मैक्सिमम की वी एम इंटू आपका ये आ जाएगा ओमेगा एन, ठीक है। ओमेगा एन की value one by root L C, ठीक है। तो ये आपको मैक्सिमम कैसे मिली है, सिंपल आपने क्या किया ओमेगा एन टी, ठीक है, इसको हमने रखा 90 डिग्री, 90 डिग्री यानी कि pi by two, pi by, ठीक है। यहाँ से आप अगर टाइम निकालते हो, ठीक है, बिकॉज टाइम पीरियड भी आपको एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो इसलिए आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पे भी देखो आपको टाइम पीरियड निकाल के बताया है और यहाँ पे भी निकाल के बता रहा हूँ, ठीक है। तो दोनों इंपॉर्टेंट है, तो टाइम पीरियड आप पता रखिए, देखो कैसे निकालेंगे। ये आपका आ जाएगा pi upon two omega N, clear है। ये आपके टाइम पीरियड का फॉर्मूला, और ओमेगा एन की वैल्यू मत भूलना one by root L C, ठीक है। तो ये आपका टाइम पीरियड हो गया maximum R, maximum triple R V के लिए, ठीक है। तो देखो रेट ऑफ रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज आपके पावर फैक्टर पे डिपेंड करेगी और स्विचिंग कंडीशन पर डिपेंड करेगी, बिकॉज देखो आपका वोल्टेज रिस्ट्राइक यानी देखो यहाँ से इस पर्टिकुलर पॉइंट से आपका रिस्ट्राइक करेगा, ठीक है। तो इस पॉइंट से रिस्ट्राइक करेगा तो हमें पता होना चाहिए कि स्विचिंग कंडीशन हमारी क्या है, ठीक है। स्विचिंग कंडीशन मतलब कि कब आप आर्क को इंटरप्ट करना स्टार्ट कर रहे हो, वो स्विचिंग कंडीशन तो हमें पता होनी चाहिए ना। तो आपके बी और सी दोनों करेक्ट बनते हैं, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। The rate of rise of restriking voltage is depend upon, ठीक है, तो किस पे डिपेंड करेगी ये, सिंपल आपके इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस पे डिपेंड करेगी, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका correct answer. It is difficult to interrupt a capacitive circuit because, ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो मैं ज़्यादा डिटेल में आपको समझाऊंगा नहीं, आप बस इसको याद रखिए, ठीक है।
बिकॉज समझाने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। बेसिकली देखो जो कैपेसिटिव सर्किट होते हैं उनको इंटरप्ट करने में प्रॉब्लम होती है, बिकॉज कैपेसिटिव सर्किट में आपका रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज बहुत ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। Restriking voltage can be high, तो बी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। 50 hertz three phase synchronous generator has inductance per phase of 15 millihenry. The capacitance of generator and circuit breaker is 0.02 microfarad. What is its natural frequency of oscillation? ठीक है, तो ऑसिलेशन में समझा दिया आपको, ठीक है। जहाँ पे आर्क रिस्ट्राइक करता है वहाँ से फिर क्या होता है, रिस्ट्राइक करने के बाद ऐसे ऑसिलेशन करने लग रहा था, ठीक है। तो ये ऑसिलेशन की नेचुरल फ्रीक्वेंसी बतानी है। मैं ऑलरेडी आपको नेचुरल फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला डायरेक्ट करके बता दिया, ठीक है। नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, simple one upon two pi root L C. Inductance हमें दे दिया फिफ्टीन मिली हेनरी, ठीक है, एंड कैपेसिटेंस हमें दे दिया zero point zero zero two micro farad, ठीक है। सारी वैल्यू दे दी, सिंपल आप पुट करो, ठीक है। बिकॉज देखो मैं करवाऊंगा फालतू रख के तो टाइम फालतू वेस्ट होगा, ठीक है। सिंपल वैल्यू पुट कर दो, आपको नेचुरल फ्रीक्वेंसी आपकी मिल जाएगी twenty nine kilo hertz, twenty nine kilo hertz, यानी कि आपका A option correct answer. If the inductance and capacitance of a power system are respectively 1 henry and 0.04 microfarad and the instantaneous value of interrupted current is 10 ampere, then the voltage across the breaker contact will be. तो देखो आपका, देखो सिंपल हम कैसे बनाते हैं, देखो यह आपका कोई जनरेटर हो गया, ठीक है, और यहाँ पे हमारा इंडक्टेंस होगा एल, ठीक है, और यहाँ पे मान लो आपने क्या किया, सर्किट ब्रेकर के जो कॉन्टैक्ट्स थे उनको सेपरेट कर दिया, ठीक है। ये हमने सर्किट ब्रेकर के कॉन्टैक्ट्स को सेपरेट कर दिया। देखो मैंने बता रखा है जो आर्क बनता है उसको हम एक सिंपल एक रेजिस्टेंस से बताते हैं, ये आपका कोई रेजिस्टेंस है, और यहाँ पे हमारा एक होता है कैपेसिटर, ये हमारा कैपेसिटर सी, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे क्या रहेगा, सिंपल जो एनर्जी स्टोर है, ठीक है, वो एक तरह से बैलेंस होगा, यानी एनर्जी बैलेंस, यानी कि हाफ एल आई स्क्वायर, ठीक है, ये आपका इंडक्टर में, ये आपका हाफ सी वी स्क्वायर जो कैपेसिटर में, ठीक है। तो हाफ से हाफ कैंसल, तो यहाँ पे देखो वोल्टेज की वैल्यू मेरे को क्या मिल जाएगी, सिंपल वोल्टेज इक्वल्स टू, ठीक है, वोल्टेज का स्क्वायर है यहाँ पे, ये आपका आ जाएगा L by C into I square, ठीक है। यहाँ से वोल्टेज हमें मिल गया सिंपल, यहाँ पे ये आई बार आ जाएगा, ठीक है, स्क्वायर इसलिए, देन यहाँ पे रूट आ जाएगा रूट एल बाई सी, ठीक है। ये आपका बन गया वोल्टेज का फॉर्मूला, और यही हमें निकालना है। और इस वोल्टेज को हम क्या बोलते हैं, प्रोस्पेक्टिव वोल्टेज, ठीक है। और यहाँ से आप अगर करंट की वैल्यू निकाल देते हो तो वो आपका हो जाएगा प्रोस्पेक्टिव करंट। एंड यहाँ पे रेजिस्टेंस के लिए भी पूछते हैं, ठीक है, तो रेजिस्टेंस का फॉर्मूला आप याद रखिए direct zero point five root L by C, ठीक है, रूट एल बाई सी, तो ये आपका रहता है रेजिस्टेंस के लिए। सिंपल देखो वोल्टेज की वैल्यू निकाल देते हैं, वोल्टेज इक्वल्स टू करंट आपको टेन एम्पियर दे दिया, ठीक है, रूट इंडक्टेंस यानी एल आपको दे दिया देखो वन हेनरी, तो वन डिवाइडेड बाय आपको कैपेसिटेंस दे दिया zero point zero one microfarad, यानी ये ऊपर आ जाएगा टेन की पावर सिक्स। तो सिंपल सॉल्व करेंगे तो आपका वोल्टेज देखो कितना आ जाएगा, ये आपका हो जाएगा hundred kilo volt, hundred kilo volt. तो ये आपका हो गया आंसर, ठीक है, यानी कि डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। A 50 hertz 17.32 kV generator is connected to a power system. The system reactance and capacitance per phase are 10 millihenry and 0.02 microfarad respectively. What is the maximum voltage across the contacts of the circuit breaker at an instant when it passes through zero? यानी कि देखो यहाँ पे हमने देखो मैंने आपको बताया था, ठीक है, ये आपका जैसे आर करंट था, तो यहाँ पे जब आर करंट आपका जीरो होता था तब आपका देखो अगेन ये आर्क आपका रीस्ट्राइक करता था, ठीक है। ये जो रिस्ट्राइक की मैक्सिमम वैल्यू पूछी है, ठीक है, तो सिंपल जो रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज होता है, ठीक है, रिस्ट्राइकिंग को और क्या बोलते हैं, टी आर वी, यानी ट्रांजिएंट रिकवरी वोल्टेज, ठीक है। तो मैंने बोल रखा है कि फॉर्मूला आपको याद रखना है, V M one minus cos omega n into T, ठीक है, ये आपका रहता है रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज का फॉर्मूला। तो सिंपल हमें तो मैक्सिमम रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज पूछा है, यानी for V R maximum, simple condition आप निकाल सकते हो, यानी cos omega n dot T की वैल्यू क्या होनी चाहिए, माइनस वन, ठीक है। माइनस वन ये कब मिल सकती है, जब आपका, ठीक है, ओमेगा एन डॉट टी इसकी वैल्यू हमें मिल जाए पाई, ठीक है, यानी कॉस पाई कितना होता है, कॉस वन एट्टी डिग्री क्या होता है, माइनस वन, माइनस वन और ये आपका माइनस है ये तो प्लस टू हो जाएगा, तो टू टाइम्स मिल जाएगा, ठीक है। तो इस केस में हमें मैक्सिमम मिल जाएगी। तो यहाँ से अगर टाइम अगर आपको निकालने बोले टाइम भी आप निकाल सकते हो, simple pi upon omega n, ठीक है, पाई अपॉन ओमेगा एन, और यहाँ पे ओमेगा एन की वैल्यू आपको पता है already one by root L C. तो वी आर मैक्सिमम मेरे को कितना मिल गया, two times of V M, ठीक है, बिकॉज आप देख सकते हो सिंपल यहाँ पे माइनस वन जैसे ही रखूँगा ये माइनस वन और ये आपका प्लस वन हो जाएगा, सिंपल टू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे तो वी आर मैक्सिमम हमें मिल गया two times of V M, तो ये आपका आ जाएगा देखो सिंपल टू इंटू, ठीक है, वी एम की वैल्यू लिख दो सेवनटीन पॉइंट थ्री टू, ठीक है। अब ये जो वैल्यू है ना, ये आपकी कौन सी वैल्यू रहती है, ये आपकी लाइन वोल्टेज रहती है, बट हमें कौन सी चाहिए होती है, फेज वोल्टेज चाहिए। तो इसको सिंपल रूट थ्री से पहले डिवाइड कर दो, रूट थ्री से डिवाइड कर दो, ठीक है, ये हमें मिल जाएगी फेज में वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है, फेज वोल्टेज मिल जाएगा। सिंपल ये कितना आ जाएगा देखो, ये आपका मिल जाएगा आपको नाइनटीन पॉइंट नाइन नाइन, क्लियर है। ये आपको कौन सी वैल्यू मिली है, फेज, ठीक है, R M S phase value मिली है आपको। ये पूरा लिख लेते हैं, बट सिंस मैक्सिमम की बात हो रही है तो इसको हमें पीक की टर्म में लिखना पड़ेगा, ठीक है, कि पीक वैल्यू क्या होगी, बिकॉज हमें पता है कि जब आप आर एम एस वैल्यू लिखते हो, ठीक है, वी आर एम एस क्या रहता है, V M by root two, ठीक है। तो हमें क्या चाहिए कि पीक वैल्यू चाहिएगी, पीक वैल्यू के लिए इसको सिंपल रूट टू से मल्टीप्लाई कर दो, वी आर मैक्सिमम आपका आ जाएगा देखो रूट टू, ठीक है, मल्टीप्लाई विथ जो भी आपको आर एम एस फेज वाली वैल्यू मिली है, ठीक है, आर एम एस फेज, तो यहाँ सिंपल मल्टीप्लाई कर दो तो ये आपको मिल जाएगा twenty eight point two eight K V, ठीक है, सब के वी में चल रहा है बिकॉज हमने चेंज नहीं किया था, ये भी के वी। ये आपकी क्या होगी सिंपल मैक्सिमम पीक वैल्यू, ठीक है, मैक्सिमम पीक वैल्यू किसकी, रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज की, ठीक है, यानी कि आपका A option correct answer. In circuit breaker oil as quenching medium has advantage of, ठीक है, यानी कि ऑयल को आप as a quenching medium use कर रहे हो तो इसके एडवांटेज क्या क्या है। तो देखो क्विंचिंग मीडियम मतलब आर्क को एक्सटिंग्विश करने के लिए आप ऑयल को यूज कर रहे हो, ठीक है। तो देखो ऑयल में अच्छी इसकी कूलिंग प्रॉपर्टी होती है, ठीक है, एब्जॉर्प्शन ऑफ आर्क एनर्जी यानी आर्क की एनर्जी को ऑयल एब्जॉर्ब कर सकता है, कि डायलैक्ट्रिक स्ट्रेंथ भी अच्छी खासी होती है, ठीक है, वन टेन के वी तक होती है। Acting as a insulator, insulator की तरह भी काम भी करता है, ठीक है। तो सिंपल क्या हो जाएगा, all of the above. In a circuit breaker oil as quenching medium has a disadvantage of, यानी अब देखो इसमें पूछे एडवांटेज, इसमें पूछ लिया डिसएडवांटेज। डिसएडवांटेज तो देखो ऑयल से सबसे मेन डिसएडवांटेज क्या है, फायर हैजार्ड, आग लगने के खतरा है, ठीक है, आग लगने का चांसेस है, तो फायर हैजार्ड है एक तो, ठीक है। देखो और आपको जो ऑयल है ना उस ऑयल को कंटिन्यूसली आपको चेक करना पड़ता है, ठीक है, कहीं ऑयल आपका डिकम्पोज तो नहीं हो गया, ठीक है। तो बेसिकली उसमें बेसिकली आपको चेक करना पड़ेगा, उसमें सारा उसका टेम्परेचर वगैरह हो गया, ठीक है, उसकी कंडीशन कैसी है ऑयल की, ख़राब तो नहीं हो गया, सब चीज़ें हमें चेक करनी पड़ती है, ठीक है, रिप्लेस भी करना पड़ेगा उसको अगर ख़राब हो गया तो। तो ये सब दिक्कतें भी होती है आपके, यानी कि नीड ऑफ पीरियोडिक रिकंडीशनिंग, यानी बेसिकली उसको प्योर करना पड़ता है ऑयल को बार बार, ठीक है, या फिर रिप्लेस करना पड़ता है। Risk of formation of explosive mixture with the air, ठीक है, तो बेसिकली वही एक्सप्लोजन होने के चांस है ना, ऑयल है तो, क्लियर है। तो ये सब इसके क्या हो गए, एक तरह से डिसएडवांटेज हो गए। Main purpose of oil in OCB यानी ऑयल सर्किट ब्रेकर क्या हो जाएगा, सिंपल आर्क को क्विंच करना, ठीक है, तो क्विंचिंग द आर्क, तो simple C option correct answer. Arc interruption in an oil circuit breaker takes place when, तो कब टेक्स प्लेस होता है, जब सिंपल आपका करंट गोज थ्रू जीरो, ठीक है, जब करंट आपका जीरो होता है, यानी जो आर्क करंट है ना, आर्क करंट जब जीरो होगा ना तब हम इंटरप्ट करेंगे, बिकॉज देखो आर्क करंट आपका जीरो हो गया तब आपके सिर्फ क्या रहेंगे, एक तो टेम्परेचर ज़्यादा होगा यानी हीट वहाँ पे होगी पहले से ही, और कुछ आयनाइज पार्टिकल होंगे, तो उनको हम क्या करेंगे, बेसिकली उनको वापस आर्क को रिस्ट्राइक होने नहीं देंगे, ठीक है, बिकॉज हीट की वजह से ही आर्क रिस्ट्राइक होता है, तो वो ऑयल क्या करेगा, उस हीट को एब्जॉर्ब कर देगा, ठीक है, तो उससे आपका आर्क अगेन रिस्ट्राइक नहीं होगा। तो ऑयल कब इंटरप्ट करेगा, जब करंट गोज थ्रू जीरो, यानी सी ऑप्शन आपका correct answer. The chances of arc interruption in subsequent current zeros, अब देखो जब आपका करंट जीरो होता है, ठीक है, तब हम आर्क को इंटरप्ट करते हैं, क्लियर है, यही करते हैं। बट आपका जो ए बी सी बी होता है यानी एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर, इसमें आपके कम चांसेस होते हैं आर्क को इंटरप्ट करने में, ठीक है, आर्क को इंटरप्ट करने के कंपेयर टू ओ सी बी। क्यों? बिकॉज देखो जो एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर होता है ए बी सी बी, ठीक है, इसमें आपका सबसे ज़्यादा करंट चॉपिंग फिनोमिना होता है, उस वजह से इसमें आपके सिंपल चांसेस जो होते हैं, ठीक है, इंटरप्ट करने के वो डिक्रीज होते हैं और इसमें आपके इंक्रीज होते हैं। तो बी ऑप्शन आपका correct answer. In a minimum oil circuit breaker the oil is used, तो क्यों ऑयल यूज करते हैं, सिंपल सर्किट ब्रेकिंग मीडियम के लिए, to act as a circuit breaking medium only, यानी ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। और ऑयल कितना यूज करते हैं हम, जितना आप बल्क में यूज़ कर रहे हो, यानी एक तो होता है आपका बल्क वाला, ठीक है, बल्क ऑयल सर्किट ब्रेकर, एक होता है मिनिमम ऑयल सर्किट ब्रेकर। तो बल्क ऑयल सर्किट ब्रेकर में जितना आप ऑयल यूज़ करते हो उसका सिर्फ टेन परसेंट आप यूज़ करते हो मिनिमम ऑयल सर्किट ब्रेकर में। The air blast circuit breaker for 400 KV system are design to operate in. अब देखो सिंपल बता रखा है, सिंपल देखो फॉल्ट जब भी होता है फाइव साइकिल से पहले वो आपका खत्म हो जाना चाहिए, क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। तो देखो नॉर्मली आप जब सिंपल सप्लाई की भी बात करते हो तो हमारी फ्रीक्वेंसी कितनी रहती है, फिफ्टी हर्ट्ज, फिफ्टी हर्ट्ज, ठीक है। तो इस केस में आप अगर टाइम पीरियड निकालते हो, time equal to one upon fifty, ठीक है, तो ये आपको मिलता है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू सेकेंड, ठीक है, यानी एक साइकिल का ये टाइम पीरियड है आपका, क्लियर है। तो हम क्या बोलते हैं, फाइव साइकिल से पहले आपका क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। तो आपका जो एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर होगा, देखो पॉइंट वन सेकंड बहुत ज़्यादा है, पॉइंट फाइव सेकंड बहुत ज़्यादा है, और हंड्रेड माइक्रो सेकंड तो बहुत कम हो गया, ठीक है। तो क्या होगा सिंपल फिफ्टी मिली सेकेंड, यानी कि सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर, बिकॉज ये आपका जीरो पॉइंट जीरो टू क्या है, ट्वेंटी मिली सेकेंड है, ठीक है चीज़, सिंपल आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो गया। The minimum oil circuit breaker has less volume of oil because, यानी कि देखो एक आपका बल्क ऑयल सर्किट ब्रेकर, उसमें ऑयल बहुत सारे यूज करते हो, उसका सिर्फ दस परसेंट हम यूज करते हैं मिनिमम ऑयल में, क्लियर है, बिकॉज आपका देखो मिनिमम ऑयल में सॉलिड इंसुलेशन हम प्रोवाइड करते हैं, क्लियर है, कॉन्टैक्ट्स के बीच में, insulating the contact from the earth. तो सी ऑप्शन आपका correct answer. Air used in air blast circuit breaker must, ठीक है, तो फ्री फ्रॉम मॉइस्चर, यानी मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए आपके एयर में, ठीक है, बी ऑप्शन आपका correct answer. While using air blast circuit breaker current chopping is a phenomena often observe when, ठीक है, कब ऑब्जर्व किया जाता है ये पूछा है। तो ये आपका रहता है basically a transformer on no load is switch off, ठीक है, बेसिकली इसको बोलेंगे ट्रांसफार्मर स्विचिंग। ट्रांसफार्मर स्विचिंग हो गई, कैपेसिटर स्विचिंग हो गई, ठीक है, ये सब आपके क्या है, करंट चॉपिंग फिनोमिना होता है इनमें, क्लियर है। यानी कि करंट चॉपिंग फिनोमिना बोलने का मतलब है कि करंट देखो नॉर्मली हम इंटरप्ट कब करते हैं करंट को, सिंपल जब वो अपनी नेचुरली जीरो पर आ जाता है, ठीक है, इस टाइम हम करते हैं इंटरप्ट। बट अगर आपका देखो जो करंट है, करंट आपका पहले ही इंटरप्ट हो जाए, ठीक है, ये आपका ऐसे नेचुरली जीरो जाना चाहिए था, बट ये आपका पहले ही इंटरप्ट हो जाए तो हम क्या बोलेंगे, करंट चॉपिंग, ठीक है चीज़ ये। तो यही आपकी होती है करंट चॉपिंग। तो ये एक तरह से क्या है, एक तरह से ऑसिलेट कर रहा है ना यहाँ पे, क्लियर है, ये एक तरह से ट्रांजिएंट है ये आपके, क्लियर है। तो इनको ट्रांजिएंट को रिमूव करने के लिए हम क्या करते हैं, रेजिस्टेंस स्विचिंग यूज़ करते हैं। In air blast circuit breaker resistance switching is used, ठीक है। तो अभी बताया देखो एयर ब्लास्ट सर्किट में आपका करंट चॉपिंग फिनोमिना बहुत ज़्यादा होता है, तो उसको हम रिमूव करने के लिए या फिर रिड्यूस करने के लिए रेजिस्टेंस स्विचिंग करते हैं। रेजिस्टेंस स्विचिंग क्या करता है, जो आपके ट्रांजिएंट हो रहे थे, ठीक है, उनको डैम्प आउट कर देता है, damp out the fast transient, यानी कि आपका C option correct answer.
S F six gas has excellent heat transfer property because of, अब देखो low gaseous viscosity S F six gas में होती है ये, हाई डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ भी होती है, हाई मॉलिक्यूलर वेट भी होता है, बट इसने बोला है कि हीट ट्रांसफर प्रॉपर्टी इसकी अच्छी होती है एस एफ सिक्स गैस की, ये किसकी वजह से होती है ये पूछा है, ठीक है ना। तो ये आपका रहता है देखो लो गैसियस विस्कोसिटी और हाई मॉलिक्यूलर वेट, तो आपका ई ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी देखो जो जो मेन चीज़ें होती है ना एस एफ सिक्स से रिलेटेड, ठीक है, वो मैं आपको लास्ट में बता दूंगा, ठीक है। सारी एस एफ सिक्स हो गया, वैक्यूम हो गया और एयर ब्लास्ट, इन तीनों से पूछे जाते हैं, तो तीनों के बारे में जो जो मेन मेन चीज़ें हैं वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। S F six circuit breaker have the advantage of, ठीक है, तो देखो पहला सही है एकदम, दूसरा भी सही है, ठीक है, तीसरा भी सही है और चौथा भी सही है, तो सिंपल आपका ई ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। क्लियर, ज़्यादा देखो कुछ कंफ्यूज नहीं होना, सिंपल आप पढ़ के भी समझ सकते हो क्या कहना चाहता है ये, ठीक है ना। S F six circuit breaker have drawback of, क्या डिसएडवांटेज है, देखो यहाँ पे मैं समझाता हूँ अच्छे से आपको। देखो आपका जो S F six circuit breaker होता है उसमें हमने एक चैम्बर बना रखा होता है, ठीक है, एक चैम्बर होता है जिसमें हम एस एफ सिक्स गैस को फिल करते हैं। अब अब आप देखो वो जो चैम्बर है उस चैम्बर कहीं ना कहीं जॉइंट लग रखे होंगे, ठीक है, अगर कोई भी जॉइंट अगर लीकेज हो गया उसमें, यानी S F C S F six gas जो है सल्फर हेक्साफ्लोराइड वो लीक हो गई, यानी सराउंडिंग में अगर फैल गई इधर उधर, तो वो ऐसा नहीं है कि हवा में उड़ जाएगी ऊपर, वो नीचे ही रहेगी। क्यों नीचे रहेगी? Because S F six gas का मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा होता है, तो मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा होता है इसलिए वो नीचे ही रहती है आप एस एफ सिक्स गैस, ठीक है। तो उससे अगर जो सराउंड में जो काम कर रहे लोग, ठीक है, उनको सांस लेने में दिक्कत होगी। एस एफ सिक्स गैस आपकी पॉइजनस नहीं होती, ठीक है, जहरीली नहीं होती, आप सांस लोगे तो ऐसे कुछ नहीं है कि आप मर ही जाओगे, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, बट आपको सांस लेने में दिक्कत जरूर होगी, ठीक है। तो इसलिए हमारी, ठीक है, एस एफ सिक्स गैस में सीलिंग प्रॉब्लम होती है, यानी एस एफ सिक्स गैस को सील करके रखना पड़ता है, लीकेज बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, ठीक है, वरना लीकेज होगा तो जो काम करे उनको सांस लेने में दिक्कत होगी, ठीक है। दूसरा आपका रहता है ingress of moisture in the gas system, ठीक है, यानी अगर आपका जो गैस है ना, ठीक है, उसमें अगर मॉइस्चर आ गया तो वो डेंजरस हो जाती है, ठीक है। ऐसे प्रैक्टिकली ऑब्जर्व भी किए गए, ठीक है, ऐसे एक्सीडेंट्स, इसलिए ये आपकी दोनों ही एक तरह से ड्रॉबैक है, ए और बी, ठीक है। तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। एंड देखो नॉर्मली सिर्फ एस एफ सिक्स गैस की बात करें तो वो पॉइजनस नहीं है, ठीक है, टॉक्सिक नहीं होती, बट जो आर्क एस एफ सिक्स होती है, यानी आपका जो आर्क बनेगा, ठीक है, आर्क बनेगा, तो अब यहाँ पे एस एफ सिक्स गैस भरी हुई है सब जगह, ठीक है, तो अब जो एस एफ सिक्स गैस है ना वो आपकी पॉइजनस बन जाती है, ठीक है, तो ये चीज़ अगर लीक हो गई ना तो फिर वो टॉक्सिक हो जाएगी, ठीक है, तो वो डेंजरस है। Which of the following statement is not correct, ठीक है, पूछा है देखो नॉट करेक्ट, तो अब देखो यही से आपको सारी चीज़ें पता चल जाएगी। देखो S F six gas non toxic होती है, एकदम सही है, नॉन इन्फ्लेमेबल होती है तो सही है। S F six gas has very high dielectric strength रफली twenty four times of air, ये भी सही है। S F six is yellow in colour, ये गलत है। एस एफ सिक्स होती है आपकी कलरलेस एंड ओडरलेस, यानी ना तो उसका कोई कलर होता है ना ही इसका कोई स्मेल होती है, ठीक है।
S F six is about hundred times more effective than air in arc extinction, ये भी सही है। S F six has density five times that of air at twenty degree Celsius, तो ये भी सही है, ठीक है। तो गलत कौन सा हुआ आपका, ये येलो कलर का होता है, ठीक है, यानी बेसिकली कलरलेस होता है ना ये तो, तो सी ऑप्शन आपका इनकरेक्ट है। The single most important property that makes S F six very efficient medium for circuit breaking is, ठीक है, सबसे मेन इसकी क्या प्रॉपर्टी होती है, हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इसकी हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है, इसका मतलब है कि ये इलेक्ट्रॉन्स को एब्जॉर्ब कर देता है। यानी जब आप देखो दो कॉन्टैक्ट्स को, ठीक है, सर्किट ब्रेकर के दोनों कॉन्टैक्ट को एक दूसरे से दूर हटाते हो तो वहाँ पे हाई डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होता है, जिसकी वजह से आपके बहुत सारे आयनाइज पार्टिकल बनते हैं वहाँ पे, ठीक है। और आयनाइज पार्टिकल चालू कहाँ से होते हैं, इलेक्ट्रॉन से चालू होते हैं, ठीक है। बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स इकट्ठे हो जाते हैं वहाँ पे, क्लियर है, बॉम्बार्ड होते हैं न्यूट्रल एटम से और इलेक्ट्रॉन्स फॉर्मेशन होते हैं। तो वो जो इलेक्ट्रॉन्स है उन इलेक्ट्रॉन्स को आपका S F six gas absorb कर लेता है। एब्जॉर्ब करेगा तो आयनाइज पार्टिकल कम हो गए, आयनाइज पार्टिकल कम होंगे तो आर्क आपका वैसे एक्सटिंग्विश हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे मेन इसकी अच्छी प्रॉपर्टी क्या होती है, it is highly electronegative in character, यानी D option correct answer. During arc extinction S F six, यानी जब आपका आर्क को ये एक्सटिंक्ट करता है तो ये एस एफ सिक्स आपके टूट के दो टुकड़ों में बन जाता है, यानी एस एफ फोर बन जाता है और एस एफ टू बन जाता है, ठीक है। तो ये option correct answer. S F six gas is transport, यानी जो एस एफ सिक्स गैस है ना, ये देखो ऐसा नहीं है कि आप सर्किट ब्रेकर लेके आए तो उसमें सीधी भरी हुई मिलेगी आपको एस एफ सिक्स गैस। पहले जहाँ पे आपको सर्किट ब्रेकर लगाना है वहाँ पे लेके जाते हैं, ठीक है। देन वहाँ पे हम क्या करते हैं, एस एफ सिक्स गैस को उस आर जो चैम्बर आपने बना रखा है सर्किट ब्रेकर पर उसमें फिल करते हैं, ठीक है। सिंपल क्या बोलेंगे, पहले इसको हम ट्रांसपोर्ट करते हैं लिक्विड फॉर्म में इन सिलेंडर, तो C option correct answer. The current chopping tendency is minimise by using S F six gas at relatively, ठीक है। तो सिंपल क्या रह जाएगा, low viscosity and low pressure, यानी बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, उसको आप याद रखिए। To limit current chopping in vacuum circuit breaker the contact material employed should have the property of, ठीक है। देखो वैक्यूम सर्किट ब्रेकर में हमें करंट चॉपिंग फिनोमेना को कम करना है, तो जो आपके कॉन्टैक्ट मटेरियल है, ठीक है, उनकी क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए ये पूछा है। तो देखो पहला तो लो कंडक्टिविटी होनी चाहिए उनकी, ठीक है, low conductivity and high vapour pressure, ठीक है। तो आपका simple A option correct answer, ठीक है। तो एक तो लास्ट वाला क्वेश्चन और ये वाला क्वेश्चन दोनों ही आपके इंपॉर्टेंट है। Thermal protection switch provide protection against, ठीक है, तो थर्मल आपका सिंपल ओवरलोड हो जाएगा, क्लियर है। तो ये option correct answer. For remote protection the circuit breaker must be equipped with shunt trip, ठीक है। ये कुछ बेसिक देखो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है जो आपको सिंपली याद रखने हैं। Which of the following circuit breaker is generally used in electrical railway electrification, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, ठीक है। देखो प्रीवियसली तो हम यूज़ करते थे एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर, ठीक है, बट अब जो आपके नए जो मिलेंगे, ठीक है, न्यू, उसमें हम वैक्यूम यूज़ करते हैं, बट यहाँ पे वैसे ही देखो वैक्यूम का ऑप्शन नहीं है, आपका आंसर क्या होगा, एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको आप याद रखिए, क्लियर है। ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। What is the preferred type of circuit breaker to be install in extra high voltage AC system, ठीक है। तो एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज में अब देखो पहले यूज करते थे ए बी सी बी, ठीक है, यानी air blast circuit breaker, but अब क्या हुआ है, हम एस एफ सिक्स को ही यूज करते हैं, ठीक है। तो आपका D option correct answer.
Consider the following circuit breaker for 220 KV substation, यानी 220 केवी के लिए यूज़ करना है तो सिंपल आप देखो एस एफ सिक्स को ही प्रीफर करोगे, ठीक है, आपका C option correct answer. Keeping in view the cost and overall efficiency the following circuit breaker is best suited for capacitor bank switching. अब देखो कैपेसिटर बैंक स्विचिंग हो या फिर आपकी ट्रांसफार्मर स्विचिंग हो, ठीक है, दोनों में ही हम किसको यूज़ करेंगे, वैक्यूम सर्किट ब्रेकर को यूज़ करेंगे। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, लास्ट में मैं आपको लिखवा भी दूंगा कैपेसिटर बैंक, ट्रांसफार्मर स्विचिंग, ठीक है, और आपकी होती है शंट स्विचिंग, लाइन ड्रॉपिंग, ठीक है, इन सब में आपका वैक्यूम सर्किट ब्रेकर यूज करते हैं, यानी A option correct answer. Which of the following circuit breaker has the lowest voltage range, ठीक है, तो ये तो आप ऐसे बता सकते हो एयर ब्रेक सर्किट ब्रेकर, ठीक है, एयर ब्रेक में आपके सबसे कम वोल्टेज रेंज होगी। Which of the following circuit breaker produce the least arc energy, सबसे कम आर्क एनर्जी किस में होती है, तो ये आपकी रहती है, देखो इन सब के कंपेयर में एयर ब्लास्ट में रहती है। क्यों? बिकॉज देखो एयर ब्लास्ट में आपका ऑपरेशन जो होता है, ठीक है, आर्क आपका जो एक्सटिंग्विश होता है वो बहुत फटाफट हो जाता है, यानी क्लियरिंग टाइम बहुत कम होता है, तो क्लियरिंग टाइम बहुत कम है तो आर्क की एनर्जी भी सबसे कम होगी, ठीक है, तो इसलिए हम क्या बोलेंगे कि एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर होगा। Which of the following circuit breaker has high reliability and negligible maintenance, ठीक है, यानी नेग्लिजिबल मेंटेनेंस है और हाई रिलायबिलिटी है, तो आपका सिंपल क्या हो जाएगा, S F six circuit breaker, ठीक है, बिकॉज ये एक ही है सबसे बेस्ट यही माना जाता है S F six circuit breaker. Which of the following circuit breaker takes minimum time in installation, सबसे कम किस टाइम लगता है उसको इंस्टॉल होने में, ये आपका रहता है एस एफ सिक्स, ठीक है, सबसे कम time S F six circuit breaker में लगता है। Where voltage are high and current to be interrupted is low, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो वोल्टेज आपका हाई और करंट जो इंटरप्ट करना है वो है लो, ठीक है, तो इस टाइम जो सर्किट ब्रेकर प्रीफर करते हैं हम करते हैं vacuum circuit breaker, vacuum circuit breaker, यानी बी ऑप्शन करेक्ट आंसर। और ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। और rural electrification in country like India with complex network the circuit breaker prefer is, ठीक है, तो मैं बता चुका हूँ रूरल के लिए यूज करते हैं वैक्यूम सर्किट ब्रेकर, ठीक है। देखो या तो आपको पूछेंगे रेलवे के लिए, ठीक है, रेलवे में आपका एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर और रूरल के लिए वैक्यूम सर्किट ब्रेकर, ठीक है, तो C option correct answer. The most suitable circuit breaker for short line fault without switching resistor is, तो ध्यान से समझो, देखो विदाउट स्विचिंग रजिस्टर, देखो स्विचिंग रजिस्टर कब यूज करते हैं, जब हम करंट चॉपिंग फिनोमिना को मिनिमाइज करना चाहते हैं, ठीक है, करंट चॉपिंग फिनोमिना कम करना चाहते हैं तब हम यूज करते हैं स्विचिंग रजिस्टर। बट इसने बोल दिया कि हम स्विचिंग रजिस्टर को यूज़ नहीं कर रहे, ठीक है, तो स्विचिंग रजिस्टर को यूज़ नहीं कर रहे तो हम सिंपल एस एफ सिक्स को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, बिकॉज अगर स्विचिंग रजिस्टर को यूज़ करते हैं तब आप एयर ब्लास्ट को यूज़ कर सकते हो। क्यों? बिकॉज एयर ब्लास्ट में हमें स्विचिंग रजिस्टर यूज़ करना पड़ता है, बिकॉज इसमें एयर ब्लास्ट में सबसे ज़्यादा आपका करंट चॉपिंग फिनोमिना होता है, ठीक है, बट यहाँ पे हम स्विचिंग रजिस्टर यूज़ नहीं कर रहे तो सिंपल एस एफ सिक्स को प्रेफर करेंगे, ठीक है। The rating of a circuit breaker is usually determined on the basis of, ये आपका रहता है सिमेट्रिकल फॉल्ट, बिकॉज देखो हम पढ़ते हैं अनसिमेट्रिकल फॉल्ट और सिमेट्रिकल फॉल्ट, तो जितने भी रिले होती है, ठीक है, रिले रिले की जो सेटिंग वगैरह होती है, ठीक है, रिले में सारी सेटिंग्स वगैरह हमें करनी पड़ती है ना सेट, तो वो हम करते हैं फॉल्ट की स्टडी करके, ठीक है। अनसिमेट्रिकल और सिमेट्रिकल दोनों फॉल्ट की पूरी स्टडी करके हम फिर रिले को डिज़ाइन करते हैं, क्या सेटिंग रखनी है वो वहाँ से पता करते हैं, ठीक है। और सर्किट ब्रेकर में हम सिंपल सिमेट्रिकल फॉल्ट की स्टडी करते हैं अच्छे से, ठीक है, उसकी एनालिसिस करते हैं, यानी थ्री फेज फॉल्ट की। फिर हम डिसाइड करते हैं कि सर्किट ब्रेकर की क्या रेटिंग होनी चाहिए, ठीक है, क्या शॉर्ट सर्किट एमवीए होना चाहिए, ये सब हम सिमेट्रिकल फॉल्ट से पता करते हैं। तो ये आपका A option correct answer. The transient phenomena last in power system for a period ranging from, ठीक है, तो बहुत कम रहता है आपका simple few milli second to one second, ठीक है। Circuit breaker usually operate under, ठीक है, तो देखो आपका जो टाइम रहता है, ठीक है, ये आपके जैसे आपका है फॉल्ट करंट, ठीक है, देखो इनिशियली बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, देन ये आपका धीरे धीरे कम होता है, धीरे धीरे कम होगा, देन यहाँ पे सिंपल कंप्लीटली डैम्प आउट हो जाएगा। यानी देखो सबसे पहले आपकी जो स्टेट होती है ये आपकी रहती है सब ट्रांजिएंट स्टेट, ठीक है, उसके थोड़ी देर बाद आपकी आती है ट्रांजिएंट स्टेट, और उसके बाद आपकी आती है स्टडी स्टेट स्टेट। तो आपका जो सर्किट ब्रेकर है ये आपका ऑपरेट होता है सब ट्रांजिएंट स्टेट में, ठीक है। तो क्या बोलेंगे simple sub transient state of short circuit current, यानी बी ऑप्शन आपका correct answer. The restriking voltage is measure in, ठीक है, तो ये आपका रहता है पीक वैल्यू में मेजर होता है, ठीक है। हमने एक न्यूमेरिकल भी किया था जिसमें हमने देखो रीस्ट्राइकिंग वोल्टेज की मैक्सिमम वैल्यू निकाली, ठीक है, पीक वैल्यू निकाली थी ना, तो पीक वैल्यू में इसको हम मेजर करते हैं, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। अब देखो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लेते हैं, ठीक है, जैसे देखो एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर, ठीक है, तो इसमें जो एयर का जो प्रेशर रहता है ये आपका रहता है थर्टी के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक, कहीं पे आपको ये ट्वेंटी के जी भी मिल सकता है। बट देखो मेन मेन चीज़ आपको क्या याद रखनी है, देखो इसमें सबसे कम आर्क एनर्जी होती है, ठीक है, लीस्ट आर्क एनर्जी, ठीक है, सबसे कम क्यों होती है, बिकॉज इसका जो टाइम ऑफ ऑपरेशन होता है वो बहुत कम होता है, ठीक है, यानी आर्किंग टाइम बहुत कम होता है इसका, क्लियर है। तो आर्किंग टाइम कम तो कम हीट प्रोड्यूस होगी, कम हीट प्रोड्यूस होगी तो जो कॉन्टैक्ट्स आपके हैं, ठीक है, वो कॉन्टैक्ट जो है ना, ठीक है, तो वो ख़राब नहीं होंगे, ठीक है, वियर एंड टीयर नहीं होगा उन कॉन्टैक्ट्स का। तो इसका मतलब क्या हुआ कि उनको आप बहुत मतलब फ्रीक्वेंट ऑपरेशन के लिए यूज़ कर सकते हो, ठीक है, यानी रिपीटेड ऑपरेशन के लिए उनको यूज़ कर सकते हो। तो इसीलिए तो हम इसको रेलवे के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है, रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए इसको प्रेफर करते हैं। क्लियर है चीज़ ये। नेग्लिजिबल मेंटेनेंस है इसकी, ठीक है, कोई फायर हजार्ड नहीं होती इसमें। करंट चॉपिंग सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है, करंट चॉपिंग सबसे ज़्यादा होता है इसमें, इसलिए हमें क्या करना पड़ता है, रेजिस्टेंस स्विचिंग इसको यूज़ करना पड़ता है, ठीक है ना, बिकॉज देखो करंट चॉपिंग सबसे ज़्यादा होगा तो उस वजह से स्ट्राइकिंग वोल्टेज भी आपका बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है। अब देखो वैक्यूम सर्किट ब्रेकर में, ठीक है, जो वैक्यूम का जो प्रेशर होता है ये आपका, ठीक है, टेन की पावर माइनस एट टॉर से लेकर टेन की पावर माइनस सिक्स टॉर, और एक टॉर कितना होता है, one M M of H G, ठीक है, और ये हम यूज़ करते हैं up to thirty three K V. और ये आपके बेस्ट सूटेबल किस लिए रहते हैं, लो करंट एप्लीकेशन के लिए, ठीक है। तो मैंने बताया था उसमें देखो हाई वोल्टेज था और लो करंट का पूछा था उसमें, तो हाई वोल्टेज और लो करंट में वैक्यूम सर्किट ब्रेकर को हम प्रीफर करेंगे, ठीक है। तो देखो such as shunt reactor switching, transformer switching, ठीक है, कैपेसिटर बैंक स्विचिंग और लाइन ड्रॉपिंग, ठीक है। तो आपको कैपेसिटर बैंक का बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, क्लियर, तो ये आपको पता रहना है।
क्लियरेंस टाइम इसका बहुत कम रहता है, 40 मिली सेकेंड, ठीक है। मेंटेनेंस कुछ भी नहीं चाहिए होती। Vacuum circuit breaker are suitable for remote and rural electrification, ठीक है। Can be use for frequent switching, ठीक है। फ्रीक्वेंट स्विचिंग के लिए भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं, बिकॉज आपका देखो हमारा पावर फैक्टर वगैरह इंप्रूव करने के लिए हमने क्या कर रखा होता है, कैपेसिटर बैंक बैंक्स वगैरह यूज़ कर रखे होते हैं, ठीक है। पूरे कैपेसिटर का पूरा बैंक वगैरह यूज़ कर रखा होता है ना। पावर फैक्टर कैसे कितना इंप्रूव करना है उसके अकॉर्डिंग आप कैपेसिटर को कनेक्ट करोगे और डिसकनेक्ट करोगे, यानी बेसिकली कैपेसिटर बैंक की स्विचिंग कर रहे हो, यानी कभी उसको ज़्यादा ऐड कर रहे हो कभी कम ऐड कर रहे हो, तो ऐसे केस में आपका वैक्यूम सर्किट ब्रेकर सही रहता है, ठीक है चीज़। ये S F six circuit breaker में देखो इसकी पहले प्रॉपर्टी देखो, एस एफ सिक्स गैस की प्रॉपर्टी क्या है, कलरलेस होता है, ऑर्डरलेस होता है, नॉन टॉक्सिक होती है, स्टेबल एंड इनर्ट गैस है, नॉन फ्लेमेबल है और हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, ठीक है। अब देखो एस एफ सिक्स गैस में कोई भी कार्बन बाय प्रोडक्ट नहीं होते हैं, ठीक है। अगर कोई कार्बन बाय प्रोडक्ट नहीं प्रोड्यूस होंगे तो जो आपके सर्किट ब्रेकर के जो कॉन्टैक्ट्स है इनकी लाइफ स्पैन बढ़ जाती है, ठीक है। और गैस इसमें देखो हम क्या करते हैं, कमीशनिंग होती है तब फील करते हैं, यानी कमीशनिंग मतलब जब लगाने जाते हैं S F six circuit breaker तब उसको फील करते हैं, ठीक है। बट इसमें सीलिंग प्रॉब्लम होती है, ठीक है, ऑलरेडी समझा चुका क्या होती है, ठीक है। इसमें ये भी समझा दिया मैंने कि S F six is heavier than air, hence settle in surrounding and create suffocation to some extent if leak to atmosphere, however it is not poisonous, ठीक है। तो सिंपल जहरीली नहीं होती, बट आपकी जो देखो आर्क एस एफ सिक्स होती है ये आपकी पॉइजनस है, ठीक है। अब यहाँ पे भी देख लो, देखो ये air brake circuit breaker, minimum oil, air blast, vacuum and S F six, ठीक है। तो यहाँ पे देखो पहले वोल्टेज रेंज, और वोल्टेज रेंज में देखो एल वी मतलब लो, एम वी मतलब मीडियम, एच वी मतलब हाई और एक्स्ट्रा एच वी यानी ई एच वी, ठीक है। फिर ये आपके कंस्ट्रक्शन टाइप आ गए, ठीक है, बिकॉज डिफरेंट डिफरेंट कंस्ट्रक्शन में अवेलेबल होते हैं ये सारे सर्किट ब्रेकर, तो ये आपके कंस्ट्रक्शन हो गए, ठीक है। Indoor metal clad, outdoor porcelain clad, gas insulated substation, indoor kiosk, ठीक है। देन मेंटेनेंस आ गई, कॉन्टैक्ट लाइफ आ गई, ठीक है। कॉन्टैक्ट लाइफ में देखो मैक्सिमम सौ शॉर्ट सर्किट, यानी कि आपके जो कॉन्टैक्ट्स है ना सर्किट ब्रेकर के, वो मैक्सिमम सौ शॉर्ट सर्किट हैंडल कर सकते हैं, इसका मतलब हो गया वो मैक्सिमम, ठीक है। और मोर मतलब twenty five short circuit, less मतलब सिक्स शॉर्ट सर्किट, ठीक है। और एक्सप्लोजन पॉसिबिलिटी किस किस में रहती है, फायर हजार्ड क्या है, ठीक है। और कैपेसिटर स्विचिंग के लिए सूटेबल है कि नहीं है, क्लियर है। और एक आपका आ गया ये इंडक्टिव करंट स्विचिंग के लिए और रिपीटेड ऑपरेशन, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जो एयर ब्रेक सर्किट ब्रेकर है, ठीक है, ये हम लो वोल्टेज के लिए प्रेफर करते हैं, मिनिमम ऑयल सर्किट ब्रेकर को मीडियम वोल्टेज के लिए, एयर ब्लास्ट को देखो तीनों के लिए करते हैं, मीडियम, एच वी और ई एच वी, ठीक है। वैक्यूम को एम वी के लिए, एस एफ सिक्स को तीनों के लिए, ठीक है। तो ऐसे ही देखो कंस्ट्रक्शन में भी है, जैसे आपका जो एयर ब्रेक है ये आपका सिर्फ indoor metal clad construction available रहता है इसके लिए, इसमें ये दोनों रहते हैं, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट कंस्ट्रक्शन है। मेंटेनेंस में देख सकते हो ऑयल में सबसे ज़्यादा मेंटेनेंस चाहिए होती है, ठीक है, बिकॉज ऑयल को कंटिन्यूसली हमें चेक करना रहता है, क्लियर है। तो इसमें मैक्सिमम मेंटेनेंस चाहिए और वैक्यूम सर्किट ब्रेकर में कुछ भी मेंटेनेंस नहीं चाहिए, ठीक है, बिकॉज इसके फिक्स नंबर ऑफ ऑपरेशन होते हैं। कॉन्टैक्ट लाइफ आपकी सर्किट वैक्यूम सर्किट ब्रेकर की मैक्सिमम होती है, ठीक है। एक्सप्लोजन आपका जहाँ पे ऑयल होगा वहीं पे चांस है, क्लियर है। फायर हजार्ड भी आपका देखो जहाँ पे ऑयल है वहीं पे होगा चांस। और कैपेसिटर स्विचिंग के लिए आपको बता ही दिया, एयर ब्लास्ट, वैक्यूम और आपका एस एफ सिक्स, ठीक है। और इंडक्टिव के लिए देख सकते हो कौन सा सूटेबल है कौन सा नहीं है, और रिपीटेड ऑपरेशन के लिए भी आप सिंपली चेक कर सकते हो, ठीक है। तो सिंपली ये टेबल एक बार आप सिंपल देख लेना, ठीक है, ज़्यादा कुछ कॉम्प्लिकेट है नहीं। तो आज के लिए बस इतना ही करेंगे, बाकी क्वेश्चन सब अगली वीडियो में करेंगे। Thank you very much.